हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप लोग? होप आप सब बढ़िया होंगे बच्चों। मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। <clears throat> मेरा गला थोड़ा सा खराब है। <clears throat> तो थोड़ा मुझे माफ़ कर दीजिएगा अगर मेरी आवाज़ आपको थोड़ी कम आ रही हो तो। ठीक है? ओके सर, चलिए आज की क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं। बच्चों के एक दो डाउट है, मैं वो क्लियर कर देता हूँ, ठीक है? हाँ लविश बेटा, हाँ लविश बेटा, म्यूट ऑन है बेटा, यस तुम्हारे लिए बेटा म्यूट ऑन कर रखा है मैंने ताकि तुम्हें आवाज ना आए। चलिए चलिए, एक डाउट ये है कि क्या कल लॉ की क्लास होगी? क्या कल लॉ की क्लास होगी? एक ये डाउट है, ठीक है? <clears throat> The answer is yes, the answer is yes, कल लॉ की क्लास होगी, ठीक है? ओके। सेकंड, कल कितने बजे होगी? Twelve thirty P M to two thirty P M. कल लॉ की एक्स्ट्रा क्लास ली जाएगी और साढ़े बारह से ढाई बजे होगी, ठीक है? चलिए, आवाज गूंज रही है, ठीक है। सेकंड सर, राइटिंग प्रैक्टिस कब होगी? ये भी बहुत बच्चों का डाउट आ रहा है। सर राइटिंग प्रैक्टिस कब होगी? सर राइटिंग प्रैक्टिस कब होगी ये बता दो सर, ठीक है? ओके बेटा, <clears throat> Wait for few days, कुछ दिन आप वेट कर लो, ठीक है। मैं अलग से एक राइटिंग सेक्शन लूँगा, लेकिन जिनको जल्दी है, जिनको जल्दी है, ठीक है, जिनको जल्दी है कि नहीं सर हमसे वेट नहीं होता है, उनके लिए ऑलरेडी यूट्यूब पर डिटेल्ड वीडियो, उनके लिए यूट्यूब पर डिटेल्ड वीडियो बना हुआ है, how to write law in rankers style in exam. Detail में मैंने बताया हुआ है कि कैसे एग्जाम में लॉ को लिखना होता है। मेरा गला थोड़ा खराब है तो प्लीज मुझे माफ करिएगा, मैं फिर से कह रहा हूं, ठीक है। क्या ये पॉइंट क्लियर हो गया? वैसे तो मैं लूँगा बट कुछ बच्चों को जल्दी है, तो उनके लिए जिनको जल्दी है वो यूट्यूब पर जाकर ये डिटेल्ड वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। यूट्यूब पर जाकर ये डिटेल्ड वीडियो देख सकते हैं, how to write law in rankers style, ठीक है। That is 3 hours 10 minute का वीडियो है, आपको एक एक बात मैंने डिटेल में बताई हुई है इसमें। चलिए ओके सर, उसके बाद एक डाउट बच्चे का ये आ रहा है, सर सीए फाउंडेशन में रजिस्ट्रेशन करा ले क्या? सर सीए फाउंडेशन में रजिस्ट्रेशन करा ले या वेट करें, प्लीज ये बता दीजिए, जल्दी बता दीजिए सर, ठीक है। <clears throat> तो बेटा द आंसर इज यस, करा लो, रजिस्ट्रेशन करा लो, रजिस्ट्रेशन करा लो, रजिस्ट्रेशन का वेट मत करो। जिन बच्चों ने, जिन बच्चों ने बेटा रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है, प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है रजिस्ट्रेशन करा लो, ठीक है। जिन्होंने भी नहीं कराया है फटाफट से रजिस्ट्रेशन करा ले, इसमें कोई देर नहीं करेगा, इसमें कोई देर नहीं करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सारे क्वेश्चन मैं ही तो लूँगा आपके। सीए फाउंडेशन जो सबसे हैवी क्वेश्चन है सर, ठीक है? <clears throat> ये वाला डाउट बहुत बच्चों ने पूछा है, सर सीए फाउंडेशन में बुक्स ऑर्डर कर लें या सर वेट करें, सर हमें समझ नहीं आ रहा। मेरी रिक्वेस्ट है, आज आखिरी बार आंसर दूँगा मैं इसका, कल फिर से डाउट इंजन में ये सवाल मत डालना, परसों फिर डाउट इंजन में मत डालना, तरसों फिर डाउट इंजन में, बार बार एक सवाल मत डालना, मैं आज आंसर कर रहा हूँ, ठीक है? मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, ओके, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज। इसका आंसर क्या है बेटा? देखो अभी किसी को नहीं पता है, अभी किसी को भी नहीं पता है कि क्या दिसंबर 23 में न्यू स्कीम आएगी या नहीं आएगी। ना ये बात मैं जानता हूँ, ना ये बात अभी बाकी फैकल्टीज जानते हैं, ठीक है? ये बात अभी कोई नहीं जानता है। इंस्टीट्यूट ने बोला है कि 15 से 20 डेज में वो नोटिफिकेशन देगा, वो नोटिफिकेशन देगा, ठीक है? ये बात इंस्टीट्यूट ने बोली है कि भैया 15 से 20 दिन में नोटिफिकेशन आ जाएगा, लेकिन इसकी भी कोई गारंटी नहीं है, ठीक है? इसकी भी कोई गारंटी नहीं है कि 15 से 20 दिन बोल रहा है तो 15 से 20 दिन में आ जाएगा, ठीक है? ओके ओके सर, तो अब हमें क्या करना चाहिए? देखो सिंपल सी बात है, अगर आप पीडीएफ से पढ़ाई कर सकते हो, अगर आप पीडीएफ से पढ़ाई कर सकते हो तो ठीक है, 15 दिन वेट कर लो। अगर आप पीडीएफ से पढ़ाई कर पा रहे हो, ठीक है, तो 15 दिन वेट कर लो। बट जिन बच्चों की पढ़ाई ही नहीं होती है, जिन बच्चों की पढ़ाई नहीं होती है, ठीक है, जिन बच्चों की पढ़ाई नहीं हो रही है, सर हमसे पीडीएफ से नहीं पढ़ा जाता है, मैं क्या बोलूं, आप, आप फिर बुक ऑर्डर कर लो। जब न्यू स्कीम आएगी, जब न्यू स्कीम अगर आएगी तो आपको हो सकता है नॉमिनल, क्योंकि चार ही किताबें हैं, चार किताबों का अगर मैं तीन सौ रुपए रेट भी लगाता हूँ तो तीन सौ इंटू चार, मुझे कोई एमआरपी बताएगा कि कितना एमआरपी लिखा हुआ है? मुझे एमआरपी याद नहीं है, मुझे एमआरपी याद नहीं है, रुको, कितने रुपए का एमआरपी है? बस आपको ये लो, अभी ये पंद्रह सौ रुपए हो सकता है, हो सकता है, कुछ पता नहीं है, हो सकता है चारों बुक मिलाकर दोबारा देने पड़े, हो सकता है, पता नहीं है, ठीक है।
पंद्रह सौ रुपए, यानी मान लो अगर आपने अभी बुक ऑर्डर कर ली और न्यू स्कीम आ गई तो हो सकता है आपको दोबारा से, पक्का नहीं है बट दोबारा से दे सके। अगर आपके लिए पंद्रह सौ रुपए बड़ा अमाउंट नहीं है और आप ये इस चक्कर में नहीं पड़ना चाहते कि वेट करूँ या नहीं करूँ, तो पंद्रह सौ रुपए की किताबें हैं, आप दोबारा से ऑर्डर कर सकते हैं। जिनसे वेट नहीं हो रहा है, मैं और क्या बोलूं, ठीक है। हाँ, बच्चा कह रहा है बुक्स फ्री मिलती है आईसीएआई के रजिस्ट्रेशन में, लेकिन वो वन टाइम फ्री मिलती है, वन टाइम फ्री मिलती है। दोबारा मंगाओगे, दोबारा मंगाओगे तो पैसा लगता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि दस बार किताबें मंगा लोगे, ठीक है। क्लियर है सबको? यस और नो? यस सर, क्लियर है। चलिए, ये देखो नमन कह रहा है पढ़ाओ सर, टाइम मत वेस्ट करो। चलिए चलिए आइए <clears throat> एक बारी रिवाइज करते हैं हम लोग और फिर क्लास को स्टार्ट करेंगे। एक बारी रिवीजन कर लेते हैं। मैं चैट ऑफ कर रहा हूं, मैं अपने लिए चैट ऑफ कर रहा हूं, ठीक है। और <clears throat> एक घंटे बाद अब खोली जाएगी, ओके, एक घंटे बाद अब खोली जाएगी। चलिए तो स्टार्ट करते हैं, आइए। सबसे पहले बच्चों हमने कौन सा टॉपिक पढ़ा था, चलिए फटाफट से रिवाइज करते हैं। कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? कॉन्ट्रैक्ट मतलब कोई भी एग्रीमेंट जो इन्फोर्सिएबल बाय लॉ होता है। कॉन्ट्रैक्ट मतलब कोई भी एग्रीमेंट जो इन्फोर्सिएबल बाय लॉ होता है। एग्रीमेंट क्या होता है? एवरी प्रोमिसेस और set of promises forming consideration for each other, agreement. Every promises और set of promises forming consideration for each other. उसके बाद आता है types of contract. Types of contract, validity के बेस पे कॉन्ट्रैक्ट कौन से होते हैं? इलीगल कॉन्ट्रैक्ट। इलीगल कॉन्ट्रैक्ट मतलब जो लॉ कॉन्ट्रैक्ट करने से मना करता है, जैसे मर्डर करना, मर्डर करके पैसे दूँगा तो वो होता है इलीगल कॉन्ट्रैक्ट। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट मतलब जो पहले वैलिड कॉन्ट्रैक्ट था बट बाद में वो वॉइड बन गया, बाद में वो लीगली इन्फोर्सेबल नहीं रहा। वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट मतलब enforceable at option. Voidable contract मतलब एग्रीव्ड पार्टी इन्फोर्स कर सकती है बट दूसरी पार्टी उसे इन्फोर्स नहीं कर सकती है। वैलिड कॉन्ट्रैक्ट मतलब, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट का क्या मतलब होता है भैया? वैलिड कॉन्ट्रैक्ट मतलब normal contract and agreement which is enforceable by law. Unenforceable contract मतलब टेक्निकल डिफेक्ट, जैसे कि एब्सेंस इन राइटिंग, और एक हमने टाइम बार्ड वाला एग्जांपल पढ़ा था। उसके बाद बेस्ड ऑन फॉर्मेशन पे एक्सप्रेस कॉन्ट्रैक्ट जो ओरल या राइटिंग में होते हैं, इंप्लाइड कॉन्ट्रैक्ट जो इंप्लीकेशन से होते हैं, टासिट कॉन्ट्रैक्ट जो साइलेंट होते हैं। टासिट में दो एग्जांपल हमने याद रखने थे, एटीएम वाला और ऑक्शन वाला। क्वाजी कॉन्ट्रैक्ट जो कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता लेकिन कॉन्ट्रैक्ट के जैसा होता है, जैसे फाइंडर ऑफ लॉस्ट गुड्स। उसके बाद ई कॉन्ट्रैक्ट्स जो इलेक्ट्रॉनिक मींस के थ्रू कराया जाता है। परफॉर्मेंस की बेस पे एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट, मतलब जो ऑलरेडी वादा पूरा हो चुका है, दोनों वादे पूरे हो गए हैं तो एग्जीक्यूटेड कॉन्ट्रैक्ट, और अगर वादा पूरा नहीं हुआ है तो एग्जीक्यूटरी। एग्जीक्यूटरी के भी दो पार्ट होते हैं, यूनिलेटरल कॉन्ट्रैक्ट और बायलेटरल कॉन्ट्रैक्ट। यूनिलेटरल में एक पार्टी अपना वादा निभा चुकी होती है और एक पार्टी का वादा पेंडिंग रहता है। बायलेटरल में दोनों पार्टी का ही वादा अभी पेंडिंग रहता है। उसके बाद आता है एग्रीमेंट। अगर एग्रीमेंट लीगल, अगर एग्रीमेंट लीगल रिलेशन क्रिएट करता है तो हम उसे कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं, अगर लीगल रिलेशन नहीं क्रिएट करता तो उसे सोशल एग्रीमेंट कहा जाता है। All contracts are agreement but all agreements are not contract. Contract के क्या-क्या एसेंशियल्स होते हैं बच्चों? कॉन्ट्रैक्ट के एसेंशियल्स होते हैं, कम से कम दो पार्टीज होनी चाहिए, मीनिंग सर्टेन होना चाहिए, ऑयल वाला एग्जांपल, सारी फॉर्मेलिटीज कंप्लाई होनी चाहिए, पॉसिबिलिटी जो आप कॉन्ट्रैक्ट में प्रॉमिस कर रहे हैं वो परफॉर्मेंस के लिए पॉसिबल होना चाहिए, और पार्टीज की इंटेंशन लीगल रिलेशन की क्रिएट होनी चाहिए। उसके बाद ये वाला मैंने बताया था कि हम यूनिट थ्री में पढ़ेंगे, तो अभी के लिए हम इसको स्किप कर रहे हैं। ओके सर, उसके बाद हमने ऑफर की डेफिनेशन पढ़ी थी। जब एक पार्टी कम्युनिकेट करती है, when one party signifies to another his willingness to do or to abstain from doing anything with a view to obtain assent of other to such act or abstinence, he is said to make a proposal. तो हम कहते हैं कि भैया क्या कर दिया, प्रपोजल कर दिया। एसेंशियल वैलिड ऑफर के क्या-क्या एसेंशियल होते हैं? पहली चीज, वो सर्टेन होना चाहिए, डेफिनेट होना चाहिए और वेग नहीं होना चाहिए। ऑयल वाला example. Obtain assent of other party, सामने वाले की एसेंट करने के लिए आपने करा होना चाहिए। तीसरा, उसमें टर्म ऑफ नॉन कंप्लायंस नहीं होना चाहिए कि अगर आपने एक हफ्ते में रिप्लाई नहीं करा तो हम एक्सेप्टेंस मान लेंगे। चौथा, वो जनरल भी हो सकता है, स्पेसिफिक भी हो सकता है, एक्सप्रेस भी हो सकता है, इंप्लाइड भी हो सकता है। क्रिएटिंग लीगल रिलेशन, उससे लीगल रिलेशन क्रिएट होनी चाहिए। अगर लीगल रिलेशन क्रिएट नहीं होती है तो वो वैलिड ऑफर नहीं माना जाता है। वो ऑफरी को कम्युनिकेट होना चाहिए और उसमें कंडीशंस भी लगाई जा सकती हैं, उसमें कंडीशन भी लगाई जा सकती हैं। ऑफर के types, express offer, implied offer, general offer. General offer कौन सा? Public at large. Special offer made to specific person और group of person. Cross offer, identical offer in exchange of each other. Counter offer, conditional acceptance बोलो या क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस बोलो, उसे काउंटर ऑफर बोलते हैं। और standing offer, open for acceptance for over a period of time. ठीक है, ऑफर जो है वो स्टेटमेंट ऑफ इंटेंशन से अलग होता है, स्टेटमेंट ऑफ प्राइस से अलग होता है, स्टेटमेंट ऑफ अनाउंसमेंट से अलग होता है और इनविटेशन टू ऑफर से अलग होता है। इनविटेशन टू ऑफर के क्या-क्या एग्जांपल आते हैं? अगर कंपनी प्रोस्पेक्टस इशू करती है, that is an invitation to offer. दुकान पे रखा हुआ सामान invitation to offer. Advertisement of auction sale.
Advertisement of auction sale और प्राइस कोटेशन, ये सारी चीजें क्या होती है बच्चों, इनविटेशन टू ऑफर मानी जाती है। उसके बाद मेरे बच्चों एक्सेप्टेंस का टॉपिक हमने पढ़ा था। एक्सेप्टेंस मतलब क्या? When the person to whom proposal is made, जिसको आपने ऑफर दिया था, अगर वो सिग्निफाई कर देता है अपनी assent, then proposal is said to be accepted. And एक बारी अगर प्रपोजल एक्सेप्ट हो जाता है तो वो क्या बन जाता है बच्चों, प्रॉमिस बन जाता है। तो और modes of acceptance, promise, uh, accept करने के, ऑफर को एक्सेप्ट करने के कितने मोड्स हैं? Communication by act, communication by omission, communication by conduct. ये तीन मोड्स मैंने आपको सिखाए थे। ओके सर, वैलिड एक्सेप्टेंस के क्या-क्या रूल्स होते हैं? एक, mere silence is not acceptance, सिर्फ साइलेंस एक्सेप्टेंस नहीं होती है। टाइम, अगर टाइम ऑफर में मेंशन है तो उस टाइम में हो जाना चाहिए, अगर टाइम ऑफर में मेंशन नहीं है तो रीजनेबल टाइम पे हो जाना चाहिए। मस्ट बी कम्युनिकेटेड, ऑफर जो एक्सेप्टेंस है वो ऑफरर को कम्युनिकेट होनी चाहिए, except Carlill versus Carbolic Smoke Ball. Conduct या इंप्लाइड एक्सेप्टेंस, ये तो यहीं पे कवर हो गया। उसके बाद एब्सोल्यूट एंड अनक्वालिफाइड, यानी वो काउंटर ऑफर नहीं होना चाहिए। प्रिस्क्राइब्ड मोड, अगर ऑफर में कोई मोड लिखा हुआ है तो एक्सेप्टेंस उस मोड में जानी चाहिए, अगर मोड नहीं लिखा हुआ है तो रीजनेबल एंड यूजुअल मोड में जानी चाहिए। Acceptance by person to whom offer is made, सिर्फ इसे वही पर्सन एक्सेप्ट कर सकता है जिसे हमने ऑफर किया था। ओके सर, उसके बाद एक्सेप्टेंस का कम्युनिकेशन कब कंप्लीट होता है? एक्सेप्टेंस का कम्युनिकेशन कब कंप्लीट होता है? ऑफरर के अगेंस्ट जब ऑफरी लेटर डाल देता है, जब ऑफरी लेटर डाल देता है तब कंप्लीट हो जाता है। यानी एक बार अगर ऑफरी ने एक्सेप्टेंस का लेटर डाल दिया तो उसके बाद ऑफर रिवोक नहीं हो सकता। Against the acceptor, against the acceptor, जब ऑफरर की नॉलेज में आ गया, जब ऑफरर की नॉलेज में आ गया तो अगर एक्सेप्टेंस ऑफरर की नॉलेज में आ गया तो ऑफरी अपनी एक्सेप्टेंस को रिवोक नहीं कर सकता है। ऑफर को रिवोक करने के कितने रास्ते होते हैं? ऑफर को रिवोक करने के कितने रास्ते होते हैं? एक, लैप्स ऑफ टाइम, अगर टाइम खत्म हो गया तो ऑफर रिवोक हो गया। इंसेनिटी, इंसेनिटी और डेथ, ऑफ लिखा हुआ है, इंसेनिटी और डेथ, अगर ऑफरर पागल हो गया या उसकी डेथ हो गई तो भी वो रिवोक हो जाता है। सबसीक्वेंट इलीगैलिटी, यानी जिस दिन ऑफर दिया था अगर उसके बाद वो एक्सेप्टेंस से पहले इलीगल हो गया तो भी वो रिवोक हो जाता है। काउंटर ऑफर की वजह से ओरिजिनल ऑफर रिवोक हो जाता है। Non acceptance as per prescribed mode, notice देकर भी कर सकते हो, या जो कंडीशन ऑफर में लिखी थी अगर उसे फॉलो नहीं करोगे तो भी हो सकता है, तो भी हो सकता है। यहां पर अब हमारा रिवीजन खत्म होता है। Is this fine? Is this revision is fine?
This is how you have to revise the concept from Sanjeevani Booti notes. Point लिखा हुआ है, उसके अंदर का खुद याद करो क्या क्या कीवर्ड्स थे, कौन सा एग्जाम्पल किताब में लिखा हुआ था, अच्छा ये वाला एग्जाम्पल लिखा हुआ था, अच्छा ये वाला कीवर्ड लिखा हुआ था। This is how you have to revise from Sanjeevani Booti notes. It मैंने दो यूनिट्स अराउंड रिवाइज कर दिया आपके सामने, एक डेढ़ यूनिट तो कर ही दिया, but it does not take much time, but it gives you confidence कि हाँ ये चीज हमने कर ली है। ठीक है, ओके सर, मैंने आपको बोला था ये पुरानी स्लाइड है, ये पुरानी स्लाइड है, मैंने आपको बोला था इस पे मैं दोबारा आऊँगा पंद्रह दिन बाद, याद है क्या? मैंने कहा था पंद्रह दिन बाद गुरप्रीत सर इस स्लाइड पे दोबारा आएँगे और फिर इस स्लाइड के बारे में दोबारा बात होगी। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में सेक्शन वन से सेवेंटी फाइव, सेक्शन वन से सेवेंटी फाइव जनरल कॉन्ट्रैक्ट में थे, जो कि हम लोग सीए फाउंडेशन में पढ़ने वाले हैं, जो कि हम सीए फाउंडेशन में पढ़ने वाले हैं। सेक्शन 76 से 123 डिलीट हो चुके हैं, वो सेल ऑफ गुड्स एक्ट में आ गए हैं, ये भी हम सीए फाउंडेशन में पढ़ने वाले हैं, ये भी हम सीए फाउंडेशन में पढ़ने वाले हैं। और इंडियन पार्टनरशिप एक्ट ये भी हम सीए फाउंडेशन में पढ़ने वाले हैं। और इससे हमने एक स्लाइड बनाई थी कि सर हमें प्लीज ये समझा देना, इससे हमने एक स्लाइड बनाई थी कि सर हमें ये सारे सवाल बता देना, कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, जनरल कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, इंडेमनिटी क्या होता है, गारंटी क्या होता है, बेलमेंट क्या होता है, प्लेज क्या होता है, एजेंसी क्या होता है, सेल ऑफ गुड्स क्या होता है और पार्टनरशिप क्या होता है। ठीक है, ये मैंने कहा था कि आपको 12 दिन 15 दिन बाद मैं सिखाऊँगा, तो आज वो दिन आ गया जब मैं आपको ये सारे कॉन्सेप्ट सिखाने वाला हूँ। सुनिए, वैसे तो इंडेमनिटी, गारंटी, एजेंसी ये सीए इंटर के सिलेबस में है, कहाँ पर है जल्दी बोलो, सीए फाउंडेशन में सीखोगे या सीए इंटर में सीखोगे? Special contracts, indemnity, guarantee, bailment, pledge, agency हम लोग सीए इंटर में सीखने वाले हैं, और सेल ऑफ गुड्स एक्ट हम सीए फाउंडेशन में सीखेंगे, और पार्टनरशिप भी हम सीए फाउंडेशन, ठीक है, और जनरल कॉन्ट्रैक्ट भी हम लोग सीए।
फाउंडेशन में। तो वैसे तो इंडेमनिटी, गारंटी, बेलमेंट, प्लेज और एजेंसी हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन क्योंकि इन शब्दों का इस्तेमाल आगे जाकर होगा, इसीलिए मैं आपको डिटेल में नहीं लेकिन इसका बेसिक्स पढ़ाने वाला हूं। क्या पढ़ाने वाला हूं? इसका बेसिक्स पढ़ाने वाला हूं। सर ये सिलेबस में नहीं है तो आप क्यों पढ़ा रहे हो सर, क्यों हमारा टाइम बर्बाद करते हो सर? हम बिल्कुल, एक तो आप सर स्लो पढ़ाते हो, ऊपर से जो हमारे सिलेबस में नहीं है उसका बेसिक क्यों पढ़ा रहे हो? बेटा मैं इसीलिए पढ़ा रहा हूं क्योंकि आगे जाकर ना कहीं जगह पर वो गारंटी शब्द यूज करेगा, लेकिन आपको उसका मतलब ही नहीं पता होगा। आगे जाकर हो सकता है वो एजेंसी वर्ड यूज करे, आपको उसका मतलब ही नहीं पता होगा। तो इसीलिए मैं यहां पर थोड़े से डिटेल में नहीं बताऊंगा, बट थोड़ा सा बेसिक आपको बताकर चल रहा हूं। सर पेज नंबर बता दो ना। अरे इसका कोई पेज नंबर नहीं है दोस्त, क्योंकि ये किताब में ही नहीं है, इनके मीनिंग किताब में नॉर्मली नहीं दिए हुए हैं, इसीलिए, इसीलिए इसका कोई पेज नंबर नहीं है, ठीक है। बट फिर भी मैं आपको बता रहा हूं, अगर किसी को लगता है कि नहीं उसको इंटरेस्ट नहीं है तो वो बाद में आगे फॉरवर्ड करके चला जाए, ठीक है, 10 मिनट बाद आ जाए, 20 मिनट बाद आ जाए, अगर किसी को ये सीखने में इंटरेस्ट नहीं है, बट मैं बता रहा हूं आगे जाकर ये यूज होगा। चलिए ठीक है, क्लियर है क्या सबको? यस और नो? यस। तो एक एक क्वेश्चन का मैं आंसर करते जाऊंगा, एक एक क्वेश्चन का मैं अब आंसर करते जाऊंगा। सबसे पहला, सबसे पहला है कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है। कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है ये हम सीख चुके हैं। कोई भी agreement enforceable, enforceable by law, कोई भी एग्रीमेंट जो लॉ इन्फोर्स कर सकता है वो कॉन्ट्रैक्ट होता है। ये बात हमने 10 दिन लगा के सीखी थी कि कोई भी एग्रीमेंट जिसे लॉ इन्फोर्स करा सकता है उसको कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं। अब हम सीखेंगे जनरल कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है और स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है। आइए लेमैन लैंग्वेज में सिखाऊंगा, लेमैन लैंग्वेज। मान लो, मान लो एक स्कूल है, उसमें, उस स्कूल में बॉयज के लिए, बॉयज के लिए 50 रूल्स बने हुए हैं। एक स्कूल है जिसमें बॉयज के लिए क्या बने हुए हैं? 50 रूल्स बने हुए हैं। कितने रूल्स बने हुए हैं? 50 रूल्स। अब सुनना, रूल नंबर, रूल नंबर रूल नंबर वन से लेकर टेन तक सारे बॉयज के लिए है। रूल नंबर वन से टेन से लेकर सारे बॉयज के लिए, यानी सारे लड़कों को फॉलो करना पड़ेगा। रूल नंबर इलेवन टू ट्वेंटी पतले बॉयज के लिए है, थिन बॉयज के लिए। किनके लिए है रूल? सारे लड़कों को फॉलो नहीं करना होता, सिर्फ पतले लड़कों को फॉलो करना होता है। रूल नंबर, रूल नंबर इक्कीस से तीस फैट बॉयज के लिए है। इक्कीस से तीस फैट बॉयज को फॉलो करना होता है। रूल नंबर इकतीस से चालीस हम्म, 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 हम्म। हाइटेड बॉयज के लिए है, हाइटेड बॉयज, हाइटेड बॉयज के लिए है, जिनकी हाइट लंबी है। ऐसे करके रूल बने हुए हैं। Rule number forty one to fifty, forty one to fifty intelligent boys के लिए, इंटेलिजेंट बॉयज के लिए। अब देखिएगा, समझिएगा, मैं कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं। जनरल कॉन्ट्रैक्ट और स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट का एक आसान तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूं, प्लीज फोकस करेंगे। देखो, सारे बॉयज, सारे बॉयज मतलब कोई भी, चाहे वो फिर मोटा हो, पतला हो, लंबा हो, इंटेलिजेंट हो, कैसा भी लड़का हो, उसको रूल नंबर वन से टेन फॉलो करने पड़ेंगे। यानी ये क्या बोल रहे हैं, general, general contract, general contract की कोई भी कॉन्ट्रैक्ट हो, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट हो, उसको ये फॉलो करना पड़ेगा, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट हो। लेकिन जब मैंने कहा कि ग्यारह से बीस सिर्फ पतले लड़कों को फॉलो करना पड़ेगा, तो क्या मोटे लड़कों को फॉलो करना पड़ेगा? The answer is no. तो यहां पर इसी को बोल दिया कि हमने क्या बना दिए, स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स बना दिए, जो सारे कॉन्ट्रैक्ट्स पे नहीं लगेगा। वो वाले रूल सारे कॉन्ट्रैक्ट्स में नहीं लगेंगे। जैसे यहां पर देखो, ये जो सेक्शन है वन ट्वेंटी फोर से वन फोर्टी सेवन, ये सिर्फ इंडेमनिटी कॉन्ट्रैक्ट पे लगेंगे और गारंटी के कॉन्ट्रैक्ट पे लगेंगे, ये बाकी के कॉन्ट्रैक्ट पे नहीं लगने वाले। जैसे कि सेक्शन 148 से 181 सिर्फ बेलमेंट के कॉन्ट्रैक्ट और प्लेज के कॉन्ट्रैक्ट के लिए बनाए गए हैं, तो वो सिर्फ बेलमेंट के कॉन्ट्रैक्ट पे लगेंगे, प्लेज पे लगेंगे, वो इंडेमनिटी पे नहीं लगेंगे। जबकि जनरल कॉन्ट्रैक्ट्स वो हैं जो सारे कॉन्ट्रैक्ट्स पे लगेंगे। सेक्शन 1 से 75 सारे कॉन्ट्रैक्ट्स पे लगाए जाते हैं, सारे कॉन्ट्रैक्ट्स को फॉलो करने होते हैं, लेकिन ये स्पेशल चीजें स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट्स के बारे में करी जाती है। ठीक है, ओके सर। क्वेश्चन आता है सर स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट के क्या एग्जांपल है, जैसे इंडेमनिटी। अब मैं एक एक करके सबका एग्जांपल सिखाने वाला हूं। सबसे पहला सिखाऊंगा what is indemnity, what is contract of indemnity, what is contract of indemnity. Indemnity का मतलब होता है, इंडेमनिटी का मतलब होता है promise to save from losses, promise to save from losses. सामने वाली पार्टी को प्रॉमिस करना कि अगर तुम्हारा कोई नुकसान हो जाएगा तो मैं तुम्हें बचाऊंगा। जैसे कि आपको पता ही होगा, गुरप्रीत सर, गुरप्रीत सर के पास एक साइकिल है बेटा। बेटा गुरप्रीत सर के पास एक साइकिल है, क्योंकि उनकी सैलरी सिर्फ साढ़े तीन हजार रुपए महीना है, तो ये साइकिल बेटा, ये साइकिल गुरप्रीत सर ना जो है स्टूडियो लेकर आते हैं चलाकर, स्टूडियो में साइकिल से आते हैं बेटा गुरप्रीत सर। तो ये साइकिल, लेकिन मुझे ना रातों को नींद नहीं आती। क्यों नहीं आती? मुझे डर लगता है कि अगर मेरी साइकिल चोरी हो गई, अगर मेरी साइकिल चोरी हो गई कल को, तो मैं कैसे स्टूडियो जाऊंगा, कैसे बच्चों को पढ़ाऊंगा, मेरे पास तो और पैसा भी नहीं है साइकिल लेने का। तो यहां पर गुरप्रीत सर क्या करते हैं, इंश्योरेंस कंपनी के पास जाते हैं, इंश्योरेंस कंपनी के पास जाते हैं और कहते हैं, हे इंश्योरेंस कंपनी, तुम प्लीज मेरी साइकिल का इंश्योरेंस कर दो। तो इंश्योरेंस कंपनी ने क्या कहा, इंश्योरेंस कंपनी ने पूछा तुम्हारी साइकिल कितने की है? मैंने कहा मेरी साइकिल बारह हजार रुपए की है। मेरी साइकिल कितने की है? बारह हजार रुपए की है। इंश्योरेंस कंपनी ने कहा तुम हमें फोर हंड्रेड रुपीज पर एनम का प्रीमियम दो। क्या दो? पर एनम का प्रीमियम दो, और हम तुम्हें प्रॉमिस करते हैं, हम तुम्हें प्रॉमिस करते हैं कि अगर कल को तुम्हारी साइकिल को कुछ हो जाता है तो हम उस लॉस को क्या कर देंगे, कंपनसेट कर देंगे, कंपनसेट कर देंगे। So this is an example of indemnity. यहां पर इंश्योरेंस कंपनी का प्रॉमिस क्या है कि गुरप्रीत सर अगर कल को आपकी साइकिल चोरी हो गई ना, तो हम आपको साइकिल का पैसा दे देंगे ताकि आप एक नई साइकिल ले सको। This is an example of contract of indemnity. और डिटेल में हम सीए इंटर में पढ़ेंगे, बट अभी के लिए इतना समझ लो। यहां पे देखो, पार्टी कौन है? गुरप्रीत एंड इंश्योरेंस कंपनी। यहां पर प्रॉमिस क्या है? चार सौ रुपए की प्रीमियम देना, और इंश्योरेंस कंपनी का है लॉस को कंपनसेट करना, लॉस को कंपनसेट करना। कंसीडरेशन क्या है? कंसीडरेशन क्या है? लॉस को कंपनसेट करना और कंपनी के लिए चार सौ रुपए। बस इतना अभी के लिए जान लो, इससे ज्यादा अभी जानने की जरूरत नहीं है। इंडेमनिटी का मतलब होता है जिसमें एक पार्टी दूसरी पार्टी को प्रॉमिस करती है कि हम तुम्हारे नुकसान को क्या कर देंगे, कंपनसेट कर देंगे, हम तुम्हारे नुकसान को क्या कर देंगे, कंपनसेट कर देंगे। That is known as contract of indemnity, that is known as contract of indemnity. Is it clear? Yes और नो? यस सर। ये हो गया, शॉर्ट में बता रहा हूं, डिटेल में नहीं बताने की जरूरत है। कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी नेक्स्ट आता है, contract of guarantee. Contract of guarantee क्या होता है? देखिए, गुरप्रीत सर का ड्रीम था कि वो क्या लेंगे। गुरप्रीत सर का ड्रीम था कि वो एक थार परचेस करेंगे। ये गुरप्रीत सर का ड्रीम है कि वो गाड़ी थार परचेस करेंगे, लेकिन उनके पास पैसा नहीं है। तो वो बैंक के पास गए, कोटक बैंक के पास गए, कोटक बैंक के पास गए, कोटक बैंक के पास गए और कहने लगे, कोटक बैंक मुझे सोलह लाख रुपए का लोन दे दो, मुझे सोलह लाख रुपए का लोन दे दो। कोटक बैंक ने कहा, अरे गरीब गुरप्रीत, ओ गरीब गुरप्रीत, तुझे कैसे पैसे दे दे, तुम्हारे पास कोई सिक्योरिटी है, तुम्हारे पास घर के कागज दे दो अपने। मैंने कहा जी मैं तो रेंटेड घर पे रहता हूं, मेरे पास तो घर नहीं है। उन्होंने कहा अच्छा तुम्हारे पास घर नहीं है, मां के कंगन पड़े होंगे, मां के कंगन ले आओ सोने के। मैंने कहा जी मां के सोने के कंगन भी नहीं है। कह रहे फिर बीवी की ज्वेलरी लेकर आ जाओ, कुछ तो गिरवी रख दो, कुछ तो यहां पर सिक्योरिटी दे दो, हमें कुछ सिक्योरिटी दे दो ना। मैंने कहा कोई सिक्योरिटी नहीं है मेरे पास देने को सर, मुझे प्लीज सोलह लाख का लोन दे दो, मेरा सपना है कि मैं थार खरीदूंगा। थार को आप कुछ बच्चों को पता नहीं होता है, थार एक कार है, नहीं तो बच्चा पूछ रहा है डाउट इंजन में सर थार क्या होती है, ठीक है। तो कोटक बैंक ने कहा तुम किसी की गारंटी ला सकते हो? मैंने कहा हाँ, मैं मुकेश अंबानी जी को जानता हूँ। मैंने कहा मैं मुकेश, मुकेश अंबानी छोड़ो, मैं हमारे अमीर ऋषभ सर को जानता हूँ। आ हा हा हा, मैं हमारे अमीर ऋषभ सर को जानता हूँ, उनकी गारंटी दे दूँगा। तो अमीर ऋषभ सर ने बैंक को प्रॉमिस किया, अमीर ऋषभ सर ने बैंक को प्रॉमिस किया कि आप गुरप्रीत सर को लोन दे दीजिए। अगर गुरप्रीत सर लोन नहीं दे पाते हैं, अगर गुरप्रीत सर लोन नहीं दे पाते हैं तो उनकी जगह लोन मैं दूँगा। इसको बोलते हैं गारंटी देना। इसको क्या बोलते हैं? गारंटी देना। इसको क्या बोलते हैं? गारंटी देना। यहाँ पर लोन, लोन कौन दे रहा है? कोटक बैंक। तो वो मेरा क्या है? क्रेडिटर। वो मेरा क्या है? क्रेडिटर, क्योंकि ये लोन दे रहा है। मैं कौन हूँ? डेटर। मैं बैंक का डेटर हूँ। और ऋषभ सर कौन है? श्योरिटी, जो श्योरिटी दे रहे हैं, जो गारंटी दे रहे हैं कि अगर गुरप्रीत सर ने पैसा नहीं दिया तो मैं पैसा दूँगा। So this is known as contract of guarantee. Again CA inter में डिटेल में पढ़ाया जाएगा, बट मीनिंग आपको पता होना चाहिए कि अगर कोई पर्सन किसी थर्ड पर्सन की गारंटी देता है कि अगर इसने गड़बड़ करी तो मैं दूँगा, तो हम इसको बोलते हैं contract of guarantee. Contract of guarantee बताओ यहाँ तक क्लियर है क्या? यस और नो? जल्दी बोलो। बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है, वेरी गुड। ठीक है, उसके बाद आता है बेलमेंट। उसके बाद आता है bailment, contract of bailment. Contract of bailment next topic आता है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट। इसमें क्या होता है बच्चों, ओनर अपने गुड्स, अगर ओनर अपने गुड्स किसी और पर्सन को, किसी और पर्सन को किसी भी, किसी भी पर्पस के लिए देता है, किसी भी पर्पस के लिए देता है, ठीक है, किसी भी पर्पस के लिए देता है, एंड वो पर्पस कंप्लीट होने के बाद, वो पर्पस कंप्लीट होने के बाद गुड्स ओनर को, ओनर को रिटर्न हो जाते हैं, इसको हम बोलते हैं बेलमेंट। सर एग्जांपल दीजिए ना, दे रहा हूं, तीन चार एग्जांपल देता हूं। Example number one, example number one, ठीक है, ए ने बी को अपनी कार रेंट पर दी फॉर थ्री डेज। ए ने बी को अपनी कार रेंट पर दी कितने दिन के लिए? तीन दिन के लिए, at the rate rupees two thousand per day, at the rent of rupees दो हजार रुपए पर डे। कार किसकी है? कार ए की है। ए कौन है? कार का ओनर है। ओनर ने अपनी कार किसी और पर्पस को, किसी और पर्सन को दी। किस लिए दी? उसे चलाने के लिए दी कुछ दिन के लिए। और जब वो पर्पस कंप्लीट हो जाएगा, जब तीन दिन हो जाएंगे, तो बी कार को लौटा देगा। ये क्या है? कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट का एग्जाम्पल है। ये कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट का एग्जाम्पल है। यानी जब भी कोई पर्सन कोई चीज रेंट पर देता है, कोई चीज रेंट पर देता है, तो यानी वो क्या कर रहा है? बेलमेंट कर रहा है कि तू मेरा सामान कुछ दिनों के लिए ले जा, जब काम पूरा हो जाए तो मुझे वापस दे देना। Contract of bailment. Again एक और एग्जांपल, ए की, ए नहीं, अब लेते हैं जेड। जेड की स्कूटी खराब हो गई, जेड की स्कूटी खराब हो गई। जेड ने अपनी स्कूटी ठीक करने के लिए मैकेनिक को दी। मैकेनिक को बोला कि भाई मेरी स्कूटी ठीक कर दो। मैकेनिक ने कहा शाम तक ठीक हो जाएगी, शाम के बाद वापस ले जाना। यहां पर देखो ओनर कौन है स्कूटी का? जेड। किसको स्कूटी दी? मैकेनिक को। ओनर कौन है? जेड। स्कूटी किसको दी? मैकेनिक के लिए। पर्पस क्या है? ठीक करना। अगर ठीक करके क्या कर दिया जाएगा? स्कूटी को वापस कर दिया जाएगा। Again contract of bailment, again contract of bailment. यानी अगर आप अपना सामान किसी को किसी पर्पस के लिए देते हैं और वो पर्पस कंप्लीट होने के बाद वो आपको वापस कर देता है, तो आप बोलते हैं कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट।
सुनीता ने सुनीता ने सुनीता ने क्लॉथ, सुनीता ने क्लॉथ टेलर को दिया और टेलर को बोला कि इसका सूट बनाकर रिटर्न कर देना, इसका सूट बनाकर रिटर्न कर देना। ये क्या है? Contract of bailment. Sunita ने क्लोथ दिया, क्लोथ किसकी ओनरशिप है? सुनीता का कपड़ा है। सुनीता ने जब कपड़ा दिया टेलर को, टेलर को किस पर्पस के लिए दिया? उसका सूट बनाने के लिए। जब टेलर उसका सूट बना देगा, पर्पस कंप्लीट हो जाएगा, तो वो क्या कर देगा? सुनीता को रिटर्न कर देगा। Again contract of bailment, again contract of bailment. यानी अगर ओनर अपने गुड्स किसी और को कुछ समय के लिए देता है किसी पर्पस के लिए, और वो पर्पस कंप्लीट होने के बाद क्या हो जाता है, वो रिटर्न हो जाते हैं गुड्स, तो हम इसको कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट बोलते हैं, हम इसको कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट बोलते हैं। क्या ये क्लियर है? यस और नो? जल्दी बोलिए, क्या ये क्लियर है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ बेलमेंट? चलिए, यस। नेक्स्ट आता है प्लेज। प्लेज नेक्स्ट आता है कॉन्ट्रैक्ट ऑफ प्लेज। प्लेज का मतलब होता है गिरवी रखना, गिरवी रखना, किसी सामान को गिरवी रख देना। जैसे कि जेड ने बैंक से लोन लिया, जेड ने बैंक से क्या लिया? लोन लिया, ठीक है। लेकिन बैंक ने कहा भाई तुम्हारी कोई गारंटी नहीं है, तुम क्या करो, अपनी ज्वेलरी, अपनी ज्वेलरी हमारे पास क्या कर दो, प्लेज कर दो, हमारी अपनी ज्वेलरी हमारे पास क्या कर दो, प्लेज कर दो, गिरवी रख दो। तो यहां पर क्या हो गया, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ प्लेज हो गया। अगर आप अपने गुड्स को किसी दूसरी पार्टी के पास गिरवी रख देते हो, अगर आप अपने गुड्स को किसी दूसरी पार्टी के पास क्या रखते हो, गिरवी रख देते हो ना, तो वो हम कॉन्ट्रैक्ट ऑफ प्लेज बोलते हैं। कल को जेड जब तुम लोन रिपे कर दोगे कल को जेड जब तुम लोन रिपे कर दोगे तो बैंक तुम्हें तुम्हारी ज्वेलरी वापस कर देगा। अगर बैंक को तुम पैसा नहीं दे पाए तो क्या करेगा, वो तुम्हारी ज्वेलरी को बेचकर अपना पैसा रिकवर कर लेगा, वो तुम्हारी ज्वेलरी को बेचकर अपना पैसा रिकवर कर लेगा। This is contract of pledge. यानी अगर आप अपने गुड्स को, अगर आप अपने गुड्स को गिरवी रखते हो, अगर आप अपने गुड्स को गिरवी रखते हो, ठीक है, अपने सामान को गिरवी रखते हो, तो हम कहते हैं भैया कि क्या हो गया यहां पर, प्लेज का कॉन्ट्रैक्ट हो गया। गुड्स को गिरवी रखना मतलब contract of pledge, contract of pledge. इसमें कोई रॉकेट साइंस, कोई डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट नहीं है, कोई डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट नहीं है। उसके बाद लास्ट, लास्ट बच्चों एजेंसी। क्यों last? Because sale of goods act में से, सेल ऑफ गुड्स का कॉन्ट्रैक्ट मैं आपको सेल ऑफ गुड्स एक्ट में पढ़ाऊंगा और पार्टनरशिप का मैं इंडियन पार्टनरशिप में एक्ट में पढ़ाऊंगा। तो ये तो मैं डिटेल में पढ़ाने ही वाला हूं। तो लास्ट आज का बच्चों जो मुझे आग पढ़ाना था that is agency का कॉन्ट्रैक्ट, एजेंसी का कॉन्ट्रैक्ट। Contract of agency. मान लीजिए राहुल सर, राहुल सर नहीं चलिए लव सर लेते हैं। मान लीजिए लव सर आपके दोस्त, आपके होस्ट, आपके एडुकेटर, जय हिंद जय कॉमर्स, करेक्ट, आपके प्यारे लव सर, आपके प्यारे लव सर जो है वो अपना घर सेल करना चाहते हैं। वो अपना घर क्या करना चाहते हैं, सेल करना चाहते हैं। लेकिन लव सर के पास ना टाइम ही नहीं है, लव सर के पास टाइम ही नहीं है। कह रहे मुझे अपना घर बेचना है लेकिन मुझे टाइम ही नहीं मिलता, क्लासेस से टाइम मिले तो तो मैं घर बेचूं, अगर मुझे क्लासेस से टाइम मिले, मेरा तो पूरा दिन ही क्लासेस लेने में चला जाता है, मुझे टाइम नहीं मिलता, क्या करूं? तो लव सर यहां पर क्या करते हैं, अपना घर बिकवाने के लिए मान लीजिए भोंदू को, किसको बेटा, भोंदू को, भोंदू को क्या करते हैं, अपॉइंट करते हैं, कहते हैं भोंदू तू मेरा घर बिकवा दे, तू मेरा घर बिकवा दे, मेरे पास टाइम नहीं है। तो मान लो भोंदू क्या करेगा, भोंदू कहेगा फ्री में थोड़ी बिकवाऊंगा, कमीशन लगेगी, कमीशन सर, कमीशन लगेगी। लव सर ने कहा मैं कमीशन दे दूंगा। तो यहां पर मान लो भोंदू ने घर शाम को बेच दिया, भोंदू ने घर किसको बेच दिया, शाम को बिकवा दिया। तो लॉ ये कहता है कि ये कौन है, लव सर कौन होंगे, प्रिंसिपल होंगे। लव सर कौन है, प्रिंसिपल। और भोंदू कौन है, भोंदू है agent of love sir, agent of love sir. Bhondu कौन है, एजेंट ऑफ लव सर है। तो love sir is principal and agent. तो इन दोनों के बीच कौन सा कॉन्ट्रैक्ट हुआ है? Contract of agency. आप किसी भी पर्पस के लिए एजेंट रख सकते हैं। जैसे मुझे मेरा सामान मंगाना है तो मैंने एजेंट रख लिया, मुझे कोई चीज सेल करनी है मैंने एजेंट रख लिया। तो अगर आप अपना काम किसी और से करवा रहे हैं तो आप उसे क्या कर रहे हैं? एजेंट। एजेंट मतलब भोंदू जो है वो लव सर के बिहाफ पे क्या कर रहा है? ट्रांजैक्शन कर रहा है। बस आज के लिए इतना बहुत हो गया कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए। अब हम लोग, अब हम किताब से पढ़ना स्टार्ट करेंगे। अब हम लोग किताब से पढ़ना स्टार्ट करेंगे, ठीक है, ओके। अब हम किताब से पढ़ना स्टार्ट करेंगे। मैं पेज नंबर बता देता हूं, पेज नंबर बता दो सर, पेज नंबर बता दो। बता रहा हूं भाई, बता रहा हूं। पेज नंबर है 1.37, पेज नंबर 1.37। टॉपिक का नाम है, टॉपिक का नाम है suit by third person, suit by third person to a contract. ये वाला टॉपिक अब मैं पढ़ाने वाला हूं। बहुत प्यारा और लवली टॉपिक है, बहुत प्यारा और लवली टॉपिक है। This topic is related to कल जो मैंने आपका बेसिक बनाया था, party to contract, party to contract, stranger to contract, stranger to contract और थर्ड स्ट्रेंजर टू कंसीडरेशन। इस टॉपिक से मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। तो पहले एक बारी टेस्ट ले लेते हैं कि आपके ये कॉन्सेप्ट कल के क्लियर है कि नहीं, फिर ये टॉपिक स्टार्ट करा जाएगा। तो आइए देखिए बच्चों, ये है मिस्टर लाइट। ये कौन है? मिस्टर लाइट। और ये है बच्चों मिस्टर एल। मिस्टर लाइट और ये है मिस्टर एल। मिस्टर लाइट ने प्रॉमिस किया कि मैं तुम्हें अपनी नोटबुक बेचूंगा, मैं तुम्हें अपनी नोटबुक बेचूंगा। और मिस्टर एल ने प्रॉमिस किया कि मैं बदले में, मैं बदले में क्या करूंगा, एक लाख रुपए दूंगा, मैं बदले में एक लाख रुपए दूंगा। यहां पर लाइट भैया ने प्रॉमिस क्या करा, मैं तुम्हें नोटबुक बेचूंगा, और एल ने क्या प्रॉमिस करा, मैं तुम्हें बदले में एक लाख रुपए दूंगा। यहां पर एक और पार्टी है, इनका नाम है मिस्टर गोकू। इनका नाम क्या है? मिस्टर गोपू नहीं भैया, गोपू नहीं, मिस्टर गोकू है इनका नाम, ठीक है, ओके सर। अब ध्यान से सुनना बच्चों, ध्यान से, है ना।
मान लो मिस्टर लाइट, ठीक है, मिस्टर लाइट, चलो पहले आपका टेस्ट ले लेते हैं, पहले आपका टेस्ट ले लेते हैं, फिर आगे चलेंगे। मुझे बताओ पिछले वाले एग्जाम्पल में पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट कौन है? पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट कौन है? कोई बता सकता है पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट कौन है? Yes yes, party to contract है mister Light and mister L. Very good, very good. Stranger to contract कौन है? स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट कौन है? स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट कौन है बच्चों? Yes, very good, mister Goku, mister Goku, mister Goku. इनको प्यार से लोग, गोकू भैया को प्यार से लोग सैया भी कहते हैं, आपको पता है, सैया भी कहते हैं। अरे चलो छोड़ो, सैया सैया क्या कर रहे हो यार तुम लोग यार, छोड़ो इन सब बातों को। सैया सैया नहीं कहते हैं, किसी को भी सैया नहीं कहना चाहिए, बुरा मान जाता है वो। आओ अब आता है क्वेश्चन, स्ट्रेंजर टू कंसीडरेशन कौन है? स्ट्रेंजर टू कंसीडरेशन कौन है? अभी तक मैंने आपको बताया नहीं है कि कंसीडरेशन किसने पे करी है, अभी तक मैंने आपको बताया नहीं है कि इस एग्जाम्पल में किसने किसको कंसीडरेशन दी है। क्या आप मुझे स्ट्रेंजर टू कंसीडरेशन बता सकते हो? अगर मैंने आपको यह नहीं बताया कि किसने किसको कंसीडरेशन दी है, अभी तक मैंने बताया नहीं है, तो क्या आप मुझे यह आंसर दे सकते हो कि स्ट्रेंजर टू कंसीडरेशन कौन है? The answer is no. पहले मुझे बताना पड़ेगा, पहले मुझे बताना पड़ेगा कि कंसीडरेशन किसने किसको दी है, तब बता पाओगे। जिन्होंने रट्टा लगा रखा होगा ना, वो कह रहे होंगे एल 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 एल, जिन्होंने रट्टा लगा रखा होगा। लेकिन कॉन्सेप्ट की अगर मैं बात करूं तो देखो, मैं यहाँ पर दो केसेस लूँगा, केस वन एंड केस टू। आपको और डिटेल में समझा रहा हूँ, कल जो समझाया था ना उससे और ज्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए मैं ये एग्जांपल लाया हूँ। आइए केस वन, केस वन में देखो क्या हुआ। मिस्टर एल ने, मिस्टर एल ने एक लाख रुपए दिए और मिस्टर लाइट ने, मिस्टर एल ने एक लाख दिए और मिस्टर लाइट ने बुक दे दी, मिस्टर लाइट ने बुक दे दी। मुझे बताओ केस वन में स्ट्रेंजर टू कंसीडरेशन कौन है? स्ट्रेंजर टू कंसीडरेशन कौन है? अब बताओ केस वन में, अब देखता हूँ कौन स्मार्ट बच्चा है क्लास का। स्ट्रेंजर टू, देखे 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 कौन बच्चा सही बता रहा है। ओ हो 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 हो, देखो स्ट्रेंजर टू स्ट्रेंजर टू कंसीडरेशन हमेशा पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट होती है। हमेशा कौन होती है? पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट। अगर पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट की कंसीडरेशन कोई और पे करता है तो स्ट्रेंजर टू कंसीडरेशन का कॉन्सेप्ट आता है। यहाँ तो दोनों पार्टीज ने अपना प्रॉमिस खुद निभाया है तो स्ट्रेंजर टू कंसीडरेशन का कॉन्सेप्ट नहीं आएगा। इस एग्जाम्पल में कोई भी नहीं। आ हा हा, कल ये वाला एग्जाम्पल मैंने नहीं लिया था, कल ये वाला एग्जाम्पल नहीं लिया था। अब आता है केस टू। मिस्टर एल के बिहाफ पे, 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 ठीक है, गोकू ने, गोकू ने एक लाख दिए, गोकू ने एक लाख दिए और मिस्टर लाइट ने नोटबुक दी। अब इस वाले एग्जाम्पल में बताइए स्ट्रेंजर टू कंसीडरेशन कौन है? स्ट्रेंजर टू कंसीडरेशन कौन? बताइए इस वाले एग्जाम्पल में बताइए स्ट्रेंजर टू कंसीडरेशन कौन?
वो पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट जिसकी कंसिडरेशन किसी और ने दी है, वो पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट जिसकी कंसिडरेशन किसी और ने दी है, यहां पर एल की कंसिडरेशन किसी और ने दी है। Is this point clear? Yes और no? Yes sir, this is point clear. आगे चलते हैं, आइए अगला कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, अगला कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, अगला कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। Now we are going to study, now we are going to study doctrine of privity of contract. हम क्या पढ़ने जा रहे हैं सब बच्चे लिखो, doctrine of privity of contract पढ़ने जा रहे हैं। सब बच्चे कमेंट सेक्शन में लिखेंगे हम लोग अब क्या पढ़ने जा रहे हैं, doctrine of privity of contract पढ़ने जा रहे हैं। जल्दी लिखो सब बच्चे। Very good, very good, very good. हमारे सिलेबस में चार डॉक्ट्राइन्स हैं। हमारे सिलेबस में कितने डॉक्ट्राइन्स हैं? चार। Doctrine of privity of contract हम पढ़ते हैं इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में। और बाकी के तीन डॉक्ट्राइन्स, बाकी के तीन डॉक्ट्राइन्स आप पढ़ेंगे कंपनीज एक्ट। बट क्वेश्चन ये आता है सर डॉक्ट्राइन क्या होता है? Sir, sir what is doctrine? Sir, sir what is doctrine? What is doctrine sir ये बताओ ना सर, डॉक्ट्राइन क्या होता है सर? क्या डॉक्टर की बीवी को, क्या डॉक्टर की बीवी को डॉक्ट्राइन कहा जाता है? डॉक्ट्राइन क्या होता है? आप कह रहे हो कि doctrine of privity of contract Indian contract act में पढ़ेंगे, बाकी के तीन डॉक्ट्राइन कंपनीज एक्ट में पढ़ेंगे, बट सर डॉक्ट्राइन क्या होता है ये तो बता दो कम से कम। ओके, तुम्हें नहीं पता है तो मैं बता देता हूं। डॉक्ट्राइन मतलब ऐसा रूल जो नॉर्मली कोर्ट क्या है बच्चों डॉक्ट्राइन? ऐसा रूल जो नॉर्मली जब कोर्ट में सुनवाई होती है तो कोर्ट अपने डिसीजन में इस रूल को फॉलो करता है। यानी ये बात हो सकता है जो हम doctrine of privity of contract पढ़ रहे हैं, वो ये डॉक्ट्राइन इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के किसी सेक्शन में नहीं लिखा हुआ, ये डॉक्ट्राइन इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के किसी सेक्शन में नहीं लिखा हुआ। अगर आप देखेंगे ना तो आप इस टॉपिक में अपनी किताब में देखिए कोई सेक्शन नंबर नहीं लिखा हुआ है। लेकिन, लेकिन मेरे बच्चा, क्योंकि बार-बार जजेस ने, अलग-अलग जजेस ने ये सेम डिसीजन दिया है, तो लॉ ने, लोगों ने ये फॉलो करना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि कोर्ट यही डिसीजन देता है, तो लोगों ने कहा ये लॉ में तो नहीं लिखा लेकिन ये डॉक्ट्राइन है, यानी ये नॉर्मली फॉलो होता है, ये नॉर्मली इंसानों को फॉलो करना चाहिए। क्लियर है क्या? तो doctrine is not part of act but it is part of law. याद करो बेसिक्स, लॉ में एक्ट भी आता था, रूल्स भी आते थे, सर्कुलर आते थे, नोटिफिकेशन आते थे और केस लॉ आते थे। तो जो नॉर्मली डॉक्ट्राइन है वो मल्टीपल केस लॉ से बन के आता है। अलग-अलग केस लॉ में जजेस ने जब सेम डिसीजन देते हैं तो वो धीरे-धीरे क्या बन जाता है, डॉक्ट्राइन बन जाता है। तो आज हम ऐसा ही रूल पढ़ने जा रहे हैं जो बहुत सारे कोर्ट के डिसीजन में फॉलो हुआ है, जिसको हम बोलते हैं doctrine of privity of contract. जिसको हम क्या बोलते हैं, doctrine of privity of contract. तो आज हम पहला डॉक्ट्राइन पढ़ने जा रहे हैं। ये रूल, ये भी एक रूल ही है, ये भी एक रूल ही है जो, जो लॉ में नहीं लेकिन जजेस ने बोला हुआ है। ये रूल क्या बोलता है? Stranger to contract, stranger to contract, stranger to contract can not, can not sue parties to contract. Stranger to contract जो होता है वो स्यू मतलब केस फाइल करना, केस। स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट जो होता है ये स्यू नहीं कर सकता है किसको, पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट पर केस नहीं कर सकता है। ये बात कहां से आई है? ये बात आई है doctrine of privity of contract से। ये बात कहां से आई? Doctrine of privity of contract, यानी मल्टीपल केस लॉ से ये क्रक्स निकल के आया कि भैया कॉन्ट्रैक्ट में सिर्फ पार्टीज ही एक दूसरे पर केस कर सकती हैं, पार्टीज ही एक दूसरे पर केस कर सकती हैं, स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट केस नहीं कर सकता। मैं एक एग्जांपल देता हूं, आइए। मान लीजिए लाइट ने, मिस्टर लाइट ने प्रॉमिस किया था नोटबुक देने का, मिस्टर लाइट ने प्रॉमिस दिया था नोटबुक देने का, और एल ने प्रॉमिस किया था एक लाख रुपए देने का, एक लाख रुपए देने का। अगर कल को, अगर कल को लाइट बुक देने से मना कर देता है तो क्या मिस्टर गोकू, क्या मिस्टर गोकू लाइट पर केस फाइल कर सकते हैं? क्या मिस्टर गोकू लाइट पर केस फाइल कर सकते हैं क्या? जल्दी बताओ। अगर कल को लाइट नोटबुक देने से मना कर देता है तो क्या मिस्टर गोकू लाइट पर केस कर सकते हैं? The answer is no, the answer is no. क्यों नहीं कर सकते? क्यों नहीं कर सकते? Because doctrine of privity of contract. क्यों गोकू लाइट पर केस नहीं कर सकता? Because of doctrine of privity of contract, क्योंकि stranger to contract can not file case on parties to contract. But क्या मिस्टर एल, क्या मिस्टर एल, क्या मिस्टर एल केस फाइल कर सकते हैं लाइट के ऊपर? क्या मिस्टर एल केस फाइल कर सकते हैं क्या लाइट के ऊपर? The answer is yes, the answer is yes. अब मैं एडवांस सवाल पूछूंगा। अब मैं कौन सा सवाल पूछूंगा? एडवांस सवाल। देखते हैं कितने बच्चे सही बता पाएंगे, देखते हैं कितने बच्चे सही बता पाएंगे। एडवांस सवाल आ गया बच्चों। अगर एल के बिहाफ पे गोकू ने एक लाख, एक लाख मिस्टर लाइट को दिए, मिस्टर लाइट को, तो क्या गोकू मिस्टर लाइट पे केस कर सकता है?
तो द आंसर इज नो, क्योंकि भाई अगर तुम पैसे दे भी रहे हो ना तब भी तो तुम स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट, तुम हो तो स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट ही ना। जस्ट बिकॉज तुम पैसे दे रहे हो तुम पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट तो नहीं बन रहे ना, तुम पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट तो नहीं बन रहे ना, तुम तो स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट ही हो ना। और प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट बोलता है कि stranger to contract can not file sue, तो इसीलिए तुम केस नहीं कर सकते, इसीलिए तुम केस नहीं कर सकते। अंकित गोयल, नीलेश शाहू, राहुल पाटिल, प्रणव भारद्वाज और किशन, ठीक है। चलिए आइए आगे चले। I hope this concept is clear, this concept is clear, ठीक है। अब चलते हैं और आगे। लेकिन इस डॉक्ट्राइन के कुछ एक्सेप्शंस हैं, लेकिन मेरे बच्चा इस डॉक्ट्राइन के कुछ एक्सेप्शंस हैं। एक्सेप्शंस मतलब क्या? कुछ ऐसे एक्सेप्शन हैं जहां पर, कुछ ऐसे एक्सेप्शन हैं जहां पर स्ट्रेंजर टू, जहां पर स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट भी केस फाइल कर सकता है। नॉर्मल रूल क्या है? नॉर्मल रूल तो यही बोलता है, नॉर्मल रूल तो यही बोलता है दोस्त, नॉर्मल रूल तो यही बोलता है कि stranger to contract parties to contract पे केस नहीं कर सकता, बट कुछ एक्सेप्शन है इस डॉक्ट्राइन के जहां पर स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट भी पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट पर। और हमें यही एक्सेप्शन सीखने हैं, हमें यही एक्सेप्शन सीखने हैं, यही एक्सेप्शन सीखने हैं।
चलिए, सबसे पहला एक्सेप्शन मैं आपको सिखा रहा हूं, सबसे पहला एक्सेप्शन मैं आपको सिखा रहा हूं, that is in case of trust. In case of trust, trust के केस में प्रीविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं लगता। अब पहले तुम्हें यह सीखना पड़ेगा कि ट्रस्ट क्या होता है, ट्रस्ट क्या होता है। तो मान लीजिए एक अंकल जॉन है, एक अंकल जॉन है जिनकी एज 78 इयर्स है, ठीक है, जिनकी एज 78 इयर्स है, उनकी डॉटर है, उनकी डॉटर मान लीजिए, डॉटर नहीं ग्रैंड डॉटर मान लीजिए, उनकी एक इकलौती ग्रैंड डॉटर है जिसकी एज 15 इयर्स है, जिसकी एज कितनी है बेटा, 15 इयर्स है। तो अंकल जॉन 78 इयर्स के और ग्रैंड डॉटर 15 इयर्स की। अब अंकल जॉन को लग रहा है कि कुछ दिनों में ये मर जाएंगे, कुछ दिनों में ये मर जाएंगे क्योंकि 78 इयर्स के हो गए हैं, तबीयत खराब रहने लगी है। तो इन्होंने क्या करा, इन्होंने, इनका एडवोकेट था, इनका एडवोकेट था, कौन एडवोकेट था, राहुल, राहुल इनका एडवोकेट था। तो जॉन ने अपने एडवोकेट राहुल को बोला कि मैं अपनी सारी प्रॉपर्टी, मैं अपनी सारी प्रॉपर्टी तुम्हें ट्रांसफर कर देता हूं, मैं अपनी सारी प्रॉपर्टी तुम्हें ट्रांसफर कर देता हूं, लेकिन इस ट्रस्ट पे, इस ट्रस्ट पे कि जब ये ग्रैंड डॉटर 18 इयर्स की हो जाएगी तो तुम सारी प्रॉपर्टी इसको दे देना, तो तुम सारी प्रॉपर्टी इसको दे देना। तो यहां पर अंकल ने राहुल पे ट्रस्ट करा, अंकल ने राहुल पे क्या करा, ट्रस्ट करा और अपनी सारी प्रॉपर्टी राहुल को दे दी। और कल को यह बोला है कि राहुल तुम इतनी जो भी पूरी की पूरी प्रॉपर्टी है और उस प्रॉपर्टी से जितना भी प्रॉफिट आएगा वो सारा किसको दे देना, ग्रैंड डॉटर को दे देना। कब, जब वो 18 साल की हो जाएगी, जब वो 18 साल की हो जाएगी। अब यहां पर जो अंकल जॉन है जिन्होंने ट्रस्ट किया है उनको बोला जाता है सेटलर। उन्हें क्या बोला जाता है, सेटलर, जिन्होंने ट्रस्ट किया है। जिस पे आपने ट्रस्ट किया है उसको बोला जाता है ट्रस्टी, ट्रस्टी। तो सेटलर कौन होता है, जो ट्रस्ट करता है, जो ट्रस्ट क्रिएट करता है, और ट्रस्टी कौन होता है, जिसके ऊपर ट्रस्ट किया जाता है। लेकिन इसका बेनिफिट किसको मिलेगा, इसका बेनिफिट ग्रैंड डॉटर को मिलने वाला है। तो ये कौन हो गई, बेनिफिशियरी, ये कौन हो गई? बेनिफिशियरी ऑफ ट्रस्ट, ये ट्रस्ट की बेनिफिशियरी हो गई। क्लियर यहां तक? सेटलर, ट्रस्टी, ट्रस्ट, क्लियर है यहां तक? यस सर क्लियर है। अब मान लो, सुनना मेरी बात, ये जो प्रॉपर्टी ट्रांसफर का कॉन्ट्रैक्ट हुआ है ये किसके बीच में हुआ है? प्रॉपर्टी ट्रांसफर करने का कॉन्ट्रैक्ट किसके बीच में हुआ है? जॉन और राहुल के बीच में हुआ है, जॉन और राहुल के बीच में हुआ है। तो यहां पर पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट कौन है? यहां पर पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट कौन है? John and Rahul, John and Rahul, क्योंकि इन दोनों ने आपस में कॉन्ट्रैक्ट साइन करा है। अब मान लो कल को जब डॉटर 18 साल की हो जाएगी, जब कल को ग्रैंड डॉटर 18 साल की हो जाएगी, वो राहुल के पास जाएगी, अरे राहुल मुझे सारी प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दो। राहुल कहेगा अरे कौन सी प्रॉपर्टी, चल निकल यहां से, कोई प्रॉपर्टी ट्रांसफर नहीं होगी। तो लॉ कहता है भले ही डॉटर पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, भले ही daughter grand daughter parties to contract नहीं है, बट वो राहुल पर केस करके अपना जो राइट है, क्या राइट है कि प्रॉपर्टी मुझे ट्रांसफर होनी चाहिए, वो ये करवा सकती है। यानी यहां पर प्रीविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं लगा क्योंकि पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट थी जॉन और राहुल, बट फिर भी, फिर भी ग्रैंड डॉटर जिसके कॉन्ट्रैक्ट पे साइन नहीं थे, जिसके कॉन्ट्रैक्ट पे साइन नहीं थे, उसकी बात हो रही है। तो देखिए अब बेनिफिशियरी, बेनिफिशियरी मतलब grand daughter, grand daughter can enforce, enforce मतलब लीगली केस करके अपना राइट, उसका राइट क्या था बच्चों ट्रस्ट में, मुझे प्रॉपर्टी 18 इयर्स पे मुझे क्या मिलनी चाहिए, प्रॉपर्टी मिलनी चाहिए। ये चीज वो लीगली ले सकती है, even though grand daughter was not a party to the contract, even though grand daughter party नहीं थी कॉन्ट्रैक्ट के, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी कौन थे, सेटलर यानी John uncle and the trustee यानी राहुल अंकल। जॉन अंकल और राहुल अंकल कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी थे, ये तो पार्टी थी भी नहीं, बट फिर भी लॉ ने कहा कि तुम अपना राइट इन्फोर्स कर सकते हो, फिर भी लॉ ने कहा कि तुम अपना राइट इन्फोर्स कर सकते हो। Is this point first exception clear और नॉट?
चलिए, जिसको यहाँ पर कंफ्यूजन हो रही है वो एक बारी इस वीडियो को दोबारा रिवाइंड करके आराम से ठंडे माइंड से देख लेना, क्लियर हो जाएगा। Because आप देखेंगे किताब में, किताब में अगर आप देखेंगे ना, किताब में, किताब में बेटा बुक में इसका एग्जाम्पल ही नहीं है। आईसीआई मॉड्यूल ने इसका एग्जाम्पल ही नहीं दिया, ये मैंने खुद एग्जाम्पल बनाकर दिया है ताकि आपको ये वाली लाइनें क्लियर हो जाए। अगर आप खुद से पढ़ते, और क्योंकि ये किताब में एग्जाम्पल नहीं है तो आप खुद से ये एग्जाम्पल को नोट डाउन कर लेना बाद में, वरना बाद में रिवाइज करने में दिक्कत आएगी। नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट एग्जाम्पल है, नेक्स्ट प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का एक्सेप्शन है फैमिली सेटलमेंट। फैमिली सेटलमेंट क्या होता है पहले वो जानते हैं। फैमिली सेटलमेंट, फैमिली सेटलमेंट क्या होता है पहले वो जानते हैं। What is family settlement, क्योंकि नेक्स्ट एक्सेप्शन क्या है बच्चों, फैमिली सेटलमेंट। तो what is family settlement? Family settlement में क्या होता है बेटा, प्रॉपर्टी का बंटवारा, प्रॉपर्टी का partition between family member, between family member, यानी फैमिली मेंबर्स के बीच अगर प्रॉपर्टी का बंटवारा हो रहा है तो हम उसको क्या बोलते हैं, फैमिली सेटलमेंट बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए, मान लीजिए दो भाई हैं, दो भाई हैं, कौन दो भाई हैं बच्चों, सलमान खान और सोहेल खान। ये कौन है, दो ब्रदर्स हैं, सलमान खान और सोहेल खान। इनके पापा कौन है, इनके पापा हैं सलीम खान। इनके पापा कौन है बेटा, सलीम खान। अब इन दोनों ने क्या करा, अपनी आपस में कॉन्ट्रैक्ट करा। सलमान और सोहेल ने आपस में कॉन्ट्रैक्ट करा और आधी आधी प्रॉपर्टी फैमिली की बांट ली, आधी आधी प्रॉपर्टी फैमिली की जो है बांट ली। लेकिन जब इन्होंने प्रॉपर्टी बांटी, जब इन्होंने अपनी प्रॉपर्टी आधी आधी बांटी ना, उस कॉन्ट्रैक्ट में इन्होंने एक लाइन लिखी। क्या लिखी कि दोनों भाई दोनों भाई ये एग्री करते हैं कि वो अपने पापा के लिए, वो अपने पापा सलीम खान के लिए हर महीने पचास हजार पचास हजार रुपए इन्वेस्ट करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे ताकि उनके पापा को कोई दिक्कत ना हो। तो फैमिली सेटलमेंट का कॉन्ट्रैक्ट किन दो लोगों के बीच हुआ? फैमिली सेटलमेंट का कॉन्ट्रैक्ट हुआ सलमान खान और सोहेल खान के बीच, सलमान खान और सोहेल खान के बीच, है ना। लेकिन उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट में क्या लिखा कि वो अपने फादर के लिए क्या करेंगे, हर महीने पचास हजार रुपए बचा कर रखेंगे। मान लो कल को अगर सलमान खान और सोहेल खान अपने पापा के लिए पचास हजार रुपए नहीं बचाते, कल को अगर वो इस बात को फॉलो नहीं करते, तो क्या जो पापा सलीम खान है, जो कि कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी नहीं है, because contract की पार्टी कौन है, सलमान खान और सोहेल खान, क्या वो फिर भी केस कर सकते हैं सलमान और सोहेल पे ये कहकर कि तुम मुझे पचास हजार रुपए महीना मेरे लिए जो इन्वेस्ट करने वाले थे वो करो? लॉ ने कहा हां, यहां पर प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं लगेगा। यानी फैमिली सेटलमेंट के केस में अगर किसी पार्टी के बेनिफिट के लिए कुछ लिखा गया है और वो कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी नहीं है तो वो उसको इन्फोर्स करा सकती है, वो उसको इन्फोर्स करा सकती है। यही बात बेटा यहां किताब में लिखी हुई है, देखिए सेम एग्जाम्पल, आप please read this example, please read this example, read करें बेटा सब बच्चे इस एग्जाम्पल को और मुझे बताइए समझा कि नहीं, मुझे बताइए समझा कि नहीं समझा, जल्दी रीड करो। सृष्टि बेटा फैमिली सेटलमेंट में, फैमिली सेटलमेंट में ट्रस्ट नहीं है, trust is a different thing and family settlement is a different thing, ठीक है। बेनिफिशियरी का नॉर्मल मतलब होता है जिसको बेनिफिट मिलता है, तो यहां पर मैंने सलीम खान अंकल के नीचे बेनिफिशियरी इसलिए लिखा था, क्यों लिखा था? क्योंकि उनको बेनिफिट मिल रहा था ना हर महीने पचास हजार रुपए, समझे? सेम एग्जाम्पल है, दो भाई है एक्स और वाई, यहां पर बस पापा की जगह उन्होंने मम्मी को बोला है कि वो बीस हजार रुपए जमा कराएंगे, बट बाद में उन्होंने जमा कराने से मना कर दिया। तो भैया कोर्ट ने यह डिसीजन दिया कि भले ही मम्मी स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट है, भले ही मम्मी स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट है, बट स्टिल वो अपने बेटे को बोल सकती है कि उन्हें बीस हजार रुपए जमा कराने पड़ेंगे, उन्हें बीस हजार रुपए जमा कराने पड़ेंगे। तो यही बात लिखी है कि अगर टर्म्स, टर्म्स मतलब terms and condition of the settlement, मतलब ऑफ द फैमिली सेटलमेंट। अगर terms and condition family settlement की राइटिंग में है, ओरल नहीं, अगर टर्म्स एंड कंडीशन फैमिली की राइटिंग में है तो मेंबर्स ऑफ फैमिली, यानी फैमिली के वो मेंबर्स जो ओरिजिनली, जो ओरिजिनली कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट यानी सेटलमेंट का पार्ट नहीं थे, वो भी एग्रीमेंट को कोर्ट में जाकर इन्फोर्स करा सकते हैं। यानी मम्मी जो कि ओरिजिनली पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट नहीं थी, मम्मी जो कि ओरिजिनल पार्टी इस वाले एग्जांपल में, और हमारे एग्जांपल में पापा, हमारे एग्जांपल में पापा जो पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट नहीं थे, वो भी कोर्ट ऑफ लॉ में जाकर एग्रीमेंट को लीगली इन्फोर्स करा सकते हैं कि तुम्हें पैसा जमा कराना पड़ेगा, तुम्हें पैसा जमा कराना पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट आता है मैरिज सेटलमेंट का। मैरिज, अगर कल को मैरिज, नॉर्मली क्या होता है ना, शादी होती है, शादी के बाद ना पति पत्नी में झगड़े हो जाते हैं, तो उसको सेटल करवाना पड़ता है, तो उसको बोलते हैं मैरिज सेटलमेंट। अब आपने सब लोगों ने दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे देखी होगी, जिसमें राज सिमरन से बेइंतहा प्यार करता है और उसके पापा सिमरन को छोड़ देते हैं और कहते हैं जा सिमरन जा, जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी, और वहां पर दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे खत्म हो जाती है। लेकिन गुरप्रीत सर लेकर आते हैं आपके लिए दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे पार्ट टू की शादी के बाद क्या होता है। शादी के बाद क्या होता है बेटा, शादी के बाद मैं क्या बताऊं, राज का मन भर जाता है बेटा सिमरन से, प्यार खत्म हो जाता है उसका शादी के बाद बेटा, वो उसको इल ट्रीट करता है, गलत तरीके से ट्रीट करने लगता है बेटा। जो राज कभी ये कहता था कि सिमरन मैं तुम्हारे लिए जान दे सकता हूं, वो अब बेचारा सिमरन की जान लेने पे तुला हुआ है। कितनी गलत बात है। तो यहां पर क्या हुआ देखिएगा, ये हमारे राज मल्होत्रा जी हैं। राज मल्होत्रा जी ने सिमरन से शादी कर ली थी। सिमरन से शादी होने के बाद सिमरन को लगा कि राज उन्हें बहुत खुश रखेंगे, राज उन्हें बहुत खुश रखेंगे, लेकिन इसका उल्टा हुआ। राज ने सिमरन को खुश नहीं रखा, ना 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 ना, राज ने सिमरन को बेटा खुश नहीं रखा, ना ना ना, राज ने उसके साथ गलत सलूक किया, उसको इल ट्रीट करा, और रोते हुए सिमरन कहां चली गई? रोते हुए सिमरन पापा के पास चली गई। देखो बेटा, पापा ने अपनी बेटी को कैसे कहा, अरे मैंने तो तुझे कहा ही था पगली, वो लड़का तेरे लिए लायक नहीं है, लेकिन तू ही पागल हो गई थी उसके प्यार में। पापा मुझे अब समझा कि आप सही थे और राज गलत। पापा कुछ करो ना, पापा, पापा कुछ करिए ना, प्लीज प्लीज कुछ करिए ना। अब पापा गुस्सा, पापा को एकदम गुस्सा आ जाता है और पापा जो हैं वो राज से मिलने पहुंचते हैं राज के घर। राज देखो पापा की आंखों में गुस्सा देखो सब बच्चों, क्या आपको पापा की आंखों में गुस्सा दिख रहा है या नहीं दिख रहा है? उनकी फूल जैसी बेटी को।
क्या आपको पापा की आँखों में गुस्सा दिख रहा है कि नहीं? दिख रहा है, दिख रहा है, दिख रहा है। अब शाहरुख ने, शाहरुख डर गया, पापा को देखकर शाहरुख डर गया और शाहरुख ने पापा को प्रॉमिस करा, शाहरुख ने पापा को प्रॉमिस करा, शाहरुख ने पापा के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया, शाहरुख ने सिमरन के पापा से कॉन्ट्रैक्ट किया कि आगे से, आगे से मैं तुम्हारी बेटी को इल ट्रीट नहीं करूँगा, इल ट्रीट नहीं करूँगा, इल ट्रीट नहीं करूँगा। अगर मैंने ऐसा किया तो मैं उसे मंथली, मैं उसे मंथली अलाउंस दूँगा, मैं उसे मंथली अलाउंस दूँगा और वो मुझसे अलग रह सकती। अगर मैंने फ्यूचर में ऐसा करा, अगर मैंने फ्यूचर में ऐसा करा तो मैं आपको कह रहा हूँ कि मैं उसे क्या दूँगा, मंथली अलाउंस दूँगा। और ये बात सिमरन ने, सिमरन के पापा ने कॉन्ट्रैक्ट पे राइटिंग पे लिखवा ली और राज ने उस पे कॉन्ट्रैक्ट पे साइन कर दिए। साइन करके कहा कि मैं आपकी बेटी को आगे से इल ट्रीट नहीं करूँगा और अगर किया तो वो मुझसे अलग रह सकती है, मैं उसे हर महीने पचास हजार भी दूँगा। ये बात उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट पे साइन करके कह दी और पापा खुशी खुशी घर चले गए कि अब मेरी बेटी जो है खुश रहेगी, अब उसका पति कुछ नहीं करेगा। लेकिन, लेकिन पापा के जाते ही दो दिन बाद सिमरन के साथ उसने फिर से इल ट्रीट करा, फिर से उसके साथ गलत व्यवहार करा और सिमरन बेचारी फिर रोने लगी। मुझे बताओ इस कॉन्ट्रैक्ट में पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट कौन थी? राज मल्होत्रा एंड सिमरन के पापा। सिमरन पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट नहीं थी, सिमरन कौन थी? स्ट्रेंजर हो गई बेटा राज के लिए, सिमरन स्ट्रेंजर हो गई, स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट थी। तो यहाँ पर लॉ पूछ रहा है कि क्या सिमरन अगर कल को दोबारा राज उसे इल ट्रीट करता है तो even though Simran stranger to contract है, क्या वो फिर भी राज पर केस करके ये मंथली अलाउंस ले सकती है क्या? ये मंथली अलाउंस ले सकती है क्या? तो लॉ कहता है हाँ, यहाँ पर प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं लगेगा, यहाँ पर प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं लगेगा, यहाँ पर प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं लगेगा। ये स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट है, फिर भी, फिर भी बेटा क्या कर सकती है, केस फाइल करके ये मंथली अलाउंस क्लेम कर सकती है, मंथली अलाउंस क्लेम कर सकती है। Read this example, everybody, everybody please read this example.
बढ़िया, ग्रेट ग्रेट। तो यहाँ पर बच्चों सेम एग्जाम्पल जो मैंने आपको दिया है, क्या मैंने एग्जाम्पल खुद बनाया है? आप मुझे ये बताओ, क्या ये वाला एग्जाम्पल, ये जो एग्जाम्पल है, ये गुरप्रीत सर ने बनाया है या आईसीएआई ने मॉड्यूल में दिया हुआ है? आप लोग मुझे ये बताओ, क्या ये बात गुरप्रीत सर ने लिखी है या ये आईसीएआई मॉड्यूल ने लिखी है? ये बात आईसीएआई मॉड्यूल में दी हुई है। मेरे जितने भी नॉर्मली एग्जाम्पल होते हैं वो आईसीएआई मॉड्यूल के होते हैं। हाँ, जहाँ पर आईसीएआई मॉड्यूल का एग्जाम्पल नहीं होता है वहाँ पर नॉर्मली मैं अपना एग्जाम्पल देता हूँ। Otherwise we normally use ICAI module example, ताकि आपको मॉड्यूल के एग्जाम्पल हमेशा याद रहें। बच्चा कह रहा है दो मिनट का ब्रेक दे दो। चलिए दो मिनट का ब्रेक दे देते हैं बच्चों को, है ना? दो मिनट का ब्रेक दे देते हैं, दो मिनट ब्रेक बच्चों को हमारी तरफ से।
चलिए एक मिनट फटाफट गाना गा लेते हैं, फिर खत्म हो जाएगा, फिर हम आगे चलेंगे। जिंदगी सवार दूं, एक नई बहार दूं, दुनिया ही बदल दूं, मैं तो प्यारा सा चमत्कार हूं। मैं किसी का सपना हूं जो आज बन चुका हूं सच, अब ये मेरा सपना है कि सबके सपने सच मैं करूं। आसमां को छू लूं, तितली बन उड़ूं, आ हेलीकॉप्टर, आ आ आ, मैं हूं एक उड़ता रोबो डोरेमोन, मैं हूं एक उड़ता रोबो डोरेमोन, मानो या न मानो। चलिए ब्रेक टाइम भी खत्म हो गया है भैया। चलिए तो वो बोल रहे हैं अब प्रोविजन, प्रोविजन मतलब terms and condition may be made for the benefit of a person, यानी किसी पर्सन के बेनिफिट के लिए, जैसे यहां पर सिमरन के बेनिफिट के लिए बनाई गई थी, तो ही मे फाइल दी केस, भले ही वो पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, भले ही वो पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, ठीक है। Okay sir, okay sir. Next आता है बच्चों, नेक्स्ट पॉइंट आता है in the case of, in the case of assignment of contract. Next point क्या आता है बच्चों, in the case of assignment of contract. पहले असाइनमेंट क्या होता है, What is assignment? Assignment that is अपने राइट को किसी और को ट्रांसफर करना असाइनमेंट कहा जाता है। जैसे मैं एक बहुत प्यारा एग्जांपल लेता हूं, प्रैक्टिकल एग्जांपल लेता हूं, इसमें भी एग्जांपल इंस्टीट्यूट ने शायद नहीं दिया हुआ है, इसमें भी शायद प्रैक्टिकल एग्जांपल में नहीं दिया हुआ है मेरे ख्याल से। हाँ, किताब में इसके ऊपर एग्जांपल नहीं है, बट कोई बात नहीं, मैं आपको एग्जांपल देता हूं। आइए चलिए देखिए क्या हुआ।
बैंक ने मिस्टर चोमू को, बैंक ने मिस्टर चोमू को लोन दिया, बैंक ने मिस्टर चोमू को एक करोड़ का लोन दिया। किसको लोन दिया बेटा? मिस्टर चोमू को एक करोड़ का लोन दिया बैंक ने। और चोमू ने बदले में कहा था कि वो विद इंटरेस्ट 1.2 करोड़ रिटर्न करेगा, 1.2 करोड़ रिटर्न करेगा after one year, after one year. एक करोड़ का लोन लिया और बोला एक साल के बाद वो 1.2 करोड़ का रिटर्न देगा, 1.2 करोड़ का रिटर्न, रिटर्न करेगा पैसा। मुझे बताओ पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट कौन है? मुझे बताओ पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट कौन है? पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट कौन है? बैंक एंड चोमू। बैंक और चोमू पार्टीज टू कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। अब एक साल कंप्लीट हो गया, एक साल कंप्लीट हो गया और चोमू, एक साल कंप्लीट हो गया और चोमू पैसा नहीं दे रहा है। बैंक ने उसे फोन करा, चोमू पैसा दे दो, चोमू पैसा नहीं दे रहा, चोमू पैसा नहीं दे रहा। ओ my God, Chomu तो पैसा दे ही नहीं रहा है। अब बैंक को चिंता होने लगी। मुझे बताओ अगर उनका कोई कस्टमर पैसा नहीं देता तो उसको क्या बुलाते हैं, किसी को पता है? यहां पर किसी को वो शब्द बुला है? अगर कोई पर्सन बैंक का पैसा रिटर्न नहीं करता है तो उसको किस नाम से बुलाया जाता है? बैड डेट्स मत बोलना यहां पर, बैड डेट्स नहीं बोलते उसे, बैड डेट्स मत बोलना। बैंक उसे एक नाम से बुलाता है, क्या आपको पता है वो? हाँ, कई बच्चे कह रहे हैं डिफॉल्टर, डिफॉल्टर। और इसको एक और नाम होता है नॉन परफॉर्मिंग एसेट, यानी ये एसेट है मेरा, बैंक के लिए चोमू एक एसेट था, लेकिन अब वो परफॉर्म नहीं कर रहा, तो इसे non performing asset, that is bank की लैंग्वेज में एनपीए कहा जाता है। NPA, non performing asset, non performing यानी ऐसा एसेट जो अब मेरे लिए परफॉर्म नहीं कर रहा, मेरा पैसा नहीं दे रहा, ठीक है, तो इसको एनपीए कहा जाता है, एनपीए बैंक की लैंग्वेज में, ठीक है, ओके सर। अब बैंक क्या करती है ना, बैंक के पास लीगल राइट है, बैंक के पास लीगल राइट है टू रिकवर, बैंक के पास लीगल राइट है to recover 1.2 crore from, bank के पास लीगल राइट है to recover 1.2 crore from Chomu, but उसे लगता है कि बड़ा मुश्किल है, बैंक को लगता है ये पॉसिबल नहीं है चोमू से पैसा निकलवाना, तो बैंक क्या करती है?
बैंक क्या करती है, कुछ कंपनियाँ ऐसी होती है जो बैंक से ये राइट खरीद लेती हैं। कुछ कंपनियाँ बैंक से ये राइट खरीद लेती है। मान लो एक कंपनी है जेड लिमिटेड, जेड लिमिटेड बैंक से ये राइट खरीद लेती है, ये वाला राइट खरीद लेती है और बदले में बैंक को 80 लाख रुपीस दे देती है, बदले में बैंक को 80 लाख रुपए दे देती है, क्योंकि बैंक को तो पता है कि चोमू से पैसा निकलवाना मुमकिन ही नहीं है, नामुमकिन है। तो वो कहती है चलो 1.2 करोड़ नहीं मिला, 80 लाख ही मिल रहा है, जो मिल रहा है ले लो, जो मिल रहा है ले लो, और बैंक जेड लिमिटेड से 80 लाख रुपए ले लेती। अब देखना, बैंक, बैंक और चोमू के बीच जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है उसके लिए, उसके लिए जेड लिमिटेड क्या है, स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट है। लेकिन क्योंकि बैंक ने अपना लीगल राइट, बैंक ने अपना राइट असाइन कर दिया है जेड लिमिटेड को, तो Z limited can now legally file a case against mister Chomu and recover the amount. यानी अब जो बैंक है वो चोमू पर केस कर सकती है और केस फाइल करके पैसा रिकवर कर सकती है, जबकि जेड लिमिटेड इस कॉन्ट्रैक्ट की पार्टी नहीं थी, वो तो स्ट्रेंजर टू कॉन्ट्रैक्ट थी। तो वो यही बोल रहे हैं, अगर आप किसी बेनिफिट को या किसी राइट को असाइन कर देते हो किसी और पार्टी को, तो यहाँ पर जेड लिमिटेड कौन हो जाएगा, असाइनी, असाइनी, और असाइनी जो है वो उस कॉन्ट्रैक्ट को इन्फोर्स करा सकता है, वो उस कॉन्ट्रैक्ट को इन्फोर्स करा सकता है, लेकिन वो कॉन्ट्रैक्ट पर्सनल स्किल का नहीं होना चाहिए। पर्सनल स्किल्स का मैं आगे जाकर डिस्कशन करूँगा यूनिट में, अभी के लिए पर्सनल स्किल वाला पॉइंट आप छोड़ दो, अभी के लिए पर्सनल स्किल वाला पॉइंट आप छोड़ दो, ठीक है। क्या ये पॉइंट क्लियर हो गया? यानी सिंपल सी बात है, कॉन्ट्रैक्ट बैंक और चोमू के बीच में हुआ था, बट बैंक ने अपना राइट जेड लिमिटेड को असाइन कर दिया, तो लॉ ने कहा आप जेड लिमिटेड भी चोमू के ऊपर केस करके पैसा जो है वो रिकवर कर सकता है। और ऐसा रियल लाइफ में भी होता है, ऐसा रियल लाइफ में भी होता है। चलिए चलिए next, next exception, next exception है बच्चों एक्नॉलेजमेंट और एस्टोपल। एक्नॉलेजमेंट और एस्टोपल, एक्नॉलेजमेंट और एस्टोपल। नेक्स्ट पॉइंट क्या है बच्चों? एक्नॉलेजमेंट और एस्टोपल। यहाँ पर क्या होता है, एन ने लोन दिया होता है एल को, एन ने लोन दिया है एल को, एल ने, ठीक है, एन ने किसको लोन दिया था? एल को लोन दिया था। अब जब एन ने एल को लोन दिया तो एल का क्या फर्ज बनता है? इसको रिटर्न करना, लोन को रिटर्न करना, यस और नो? यस। अब एल ने एन को लोन रिटर्न करने गया, एल गया एन के पास कि मैं भैया लोन रिटर्न करने आया हूं, मैं भैया लोन रिटर्न करने आया हूं। एन घर पर नहीं था, एन घर पर नहीं था, तो एन ने क्या, एन ने, क्योंकि एन घर पर नहीं था तो एल ने क्या करा, एल ने एन के पड़ोसी एम जो कि नेबर है, नेबर है ऑफ एन, जो कि नेबर है एन का, उसको ये पैसे पकड़ा दिए और बोला एम भैया जब एन शाम को घर आ जाए ना तो तुम इनको पैसे दे देना। और एल ने फोन करा एन को, हेलो एन, मैंने आपके पैसे ना मिस्टर एम जो आपके पड़ोसी है ना उनको दे दिए हैं। और उन्होंने मिस्टर एम को फोन दिया और मिस्टर एम ने कहा हाँ भैया एन, मैंने आपके पैसे ले लिए हैं, आप शाम को जब घर आएंगे ना तो मुझसे पैसे ले लीजिएगा, मुझसे पैसे ले लीजिएगा। अब शाम को एन घर आता है, घर आने के बाद वो एम के घर जाता है, खटखटाता है, एम दरवाजा खोलता है, कहता है अरे एन भैया नमस्ते, आइए। एन कहता है देखिए मेरे पैसे दे दीजिए जो एल ने आपको दिए थे। एम कह रहा है कौन से पैसे, मैं कोई पैसे नहीं दे रहा भैया आपको। हैं, कोई पैसे नहीं दे रहा? तो यहां पर लॉ ने कहा कि भले ही एम पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट नहीं थी, लेकिन यहां पर देखना एल ने जब एम को पैसे दिए तो इनके बीच क्या हो गया, बेलमेंट का कॉन्ट्रैक्ट हो गया, हाँ या ना? क्योंकि पैसा एम का नहीं है, पैसा एम का नहीं है, तो एल और एम के बीच में बेलमेंट का कॉन्ट्रैक्ट हो गया। बट एन एम पर लीगली केस करके पैसा रिकवर कर सकता है, क्योंकि एम को वो पैसे क्यों मिले थे, एन को देने के लिए मिले थे, क्योंकि एन को वो पैसे एम को देने को मिले थे। यही बात लिखी है कि अगर एल एम को बीस हजार रुपए देता है एन को देने के लिए, और एम भी एन को कहता है कि हाँ मुझे पैसे मिल चुके हैं, बट बाद में अगर देने से मना कर देता है तो एन पैसा रिकवर कर सकता है एम से, पेन एन से रिकवर कर सकता है, क्योंकि एम ने क्या करा था, एक्नॉलेजमेंट दिया था। एम ने क्या करा था, एक्नॉलेजमेंट दिया था। अब एक बच्चे का डाउट आएगा, सर एस्टोपल का मीनिंग बता दीजिए। एक बच्चा डाउट सेशन में लिखेगा सर।
एस्टोपल का मीनिंग क्या होता है, ठीक है, एस्टोपल का मीनिंग क्या होता है, वेट करो, वेट, बताया जाएगा, डिटेल में बताया जाएगा, बट प्लीज इसके लिए वेट कर लो, ठीक है, इसके लिए थोड़ा सा वेट कर लो, आगे जाके बताया जाएगा। अभी आपको एस्टोपल का मीनिंग जानने की जरूरत नहीं है, वेट कर लेना जब वक्त आएगा, क्योंकि ये शब्द बार-बार आता है। ये शब्द पार्टनरशिप एक्ट में भी आता है, ये शब्द सेल ऑफ गुड्स एक्ट में भी आता है, ये शब्द इंडियन पार्टनरशिप एक्ट में भी आता है, तो ये शब्द का सामना कई बार होगा। तो प्लीज इस वर्ड को अभी के लिए होल्ड पे रख लीजिए, डोंट गेट कंफ्यूज, छोड़ दो एस्टोपल को अभी, अभी के लिए एस्टोपल को छोड़ दो, ठीक है। ओके सर, लास्ट एग्जांपल बच्चों, लास्ट एग्जांपल, ठीक है, लास्ट एग्जांपल बच्चों, अगर लैंड के साथ कोई कंडीशन लगी हुई है तो वहाँ पर भी प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट काम नहीं करता, वहाँ पर भी प्रिविटी ऑफ कॉन्ट्रैक्ट नहीं करता। अगर लैंड के साथ कोई भी कंडीशन लगी हुई है तो वहाँ पर, लास्ट है क्या ये पॉइंट, लास्ट है क्या? नहीं, एक और भी है, एजेंट वाला भी है, एक और एजेंट वाला भी है पॉइंट, एजेंट वाला भी है, डोंट वरी, ठीक है। लैंड में देखिए, मान लीजिए एक ओनर थे, ये हमारे ओनर हैं लैंड के, किसके ओनर थे? लैंड के ओनर थे। इनके पास 10 एकड़ लैंड थी। इनके पास कितने एकड़ लैंड थी बच्चों? 10 एकड़ लैंड थी इनके पास। इनके पास कितने एकड़ लैंड थी? 10 एकड़ लैंड थी। इन्होंने 10 एकड़ लैंड में से 9 एकड़ नॉन एग्रीकल्चर लैंड थी और 1 एकड़ एग्रीकल्चर लैंड थी, 1 एकड़ एग्रीकल्चर लैंड थी। इन्होंने क्या करा, ओनर ने अपनी 9 एकड़ एग्री नॉन एग्रीकल्चर लैंड को, नॉन एग्रीकल्चर लैंड क्या होती है? जिसपे एग्रीकल्चर नहीं किया जाता, जिसपे या तो घर बनाए जाते हैं या जिसपे बिजनेस के कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स बनाए जाते हैं या जिसपे और प्लांट एंड मशीनरीज जो होती है, फैक्ट्रियाँ बनाई जाती है, उसको बोलते हैं नॉन एग्रीकल्चर लैंड। और एग्रीकल्चरल लैंड वो होता है जिसपे एग्रीकल्चर किया जाता है, ठीक है। इन्होंने क्या करा, ओनर ने अपना 9 एकड़ का नॉन एग्रीकल्चर लैंड, देखिएगा ये टोटल 10 एकड़ का लैंड है, इसमें से 1 एकड़ एग्रीकल्चर लैंड है और 9 एकड़ नॉन एग्रीकल्चर लैंड है।
एक एकड़, ठीक है, एक एकड़। अब यहाँ पर क्या हुआ, ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर क्या हुआ, इन्होंने अपना नाइन एकड़ यानी ये वाला हिस्सा इन भैया को बेच दिया, इन भैया को बेच दिया। लेकिन जब इन्होंने इस भैया को बेचा ना, जब इन्होंने इस भैया को बेचा तो कॉन्ट्रैक्ट में एक कंडीशन लगा दी, कॉन्ट्रैक्ट में एक कंडीशन लगा दी। क्या कंडीशन लगा दी कॉन्ट्रैक्ट में, क्या कंडीशन लगा दी कॉन्ट्रैक्ट में कि भैया आप इस नॉन एकड़ लैंड को ना इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए यूज नहीं कर सकते, मतलब इस नॉन एकड़ लैंड पे आप फैक्ट्री नहीं लगा सकते। उसने कहा क्यों नहीं लगा सकते, क्योंकि अगर आप फैक्ट्री लगाओगे तो उससे पॉल्यूशन होगा और मेरी ये वाली लैंड पे मैं फिर खेती नहीं कर पाऊँगा, इसीलिए आप इस पे क्या नहीं कर सकते हो, इंडस्ट्री नहीं लगा सकते। हाँ घर बनाने हैं बनाओ, घर बनाने हैं बनाओ, शॉप लगानी है लगाओ, लेकिन फैक्ट्री वैक्ट्री मत लगाना। इस वाले बंदे ने कहा ठीक है कोई बात नहीं, मैं मानता हूँ आपकी बात। इन्होंने क्या करा, मान ली, इस कंडीशन को मान लिया। कंडीशन को कोवेनेंट भी कहा जाता है, कंडीशन को कोवेनेंट भी कहा जाता है। इन भैया ने ये नौ एकड़ एग्रीकल्चर लैंड किसको बेचा, इन भैया ने ये नौ एकड़ एग्रीकल्चर लैंड किसको बेचा, इनको बेचा, इनको बेचा, ठीक है। और इन्होंने इन्हें भी बता दिया कि भैया इस लैंड को ना इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए यूज मत करना, पिछले ओनर ने बताया था। लेकिन ये ठहरे गब्बर सिंह, ये कहाँ किसी की सुनते हैं। अब मुझे बताइए, कॉन्ट्रैक्ट लैंड बेचने का किसके बीच में हुआ है, इस पार्टी और इस पार्टी के बीच, ठीक है। और इन्होंने क्या किया, इन्होंने इंडस्ट्रियल फैक्ट्री वगैरह लगाना स्टार्ट कर दिया। क्या ये पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट है क्या? नहीं। जब इन्होंने इनको बेचा तो पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट कौन है, ये दोनों। ये कौन हो गए, stranger to contract. But law ने कहा कि अगर लैंड के ऊपर कोई कंडीशन लगी थी तो ये पर्सन भी केस करके इन्हें रोक सकते हैं कि आप इस लैंड को इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए यूज नहीं कर सकते हैं, इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए यूज नहीं कर सकते हैं। Please read this example, read this example, just read this example.
अबाइड मतलब फॉलो करना, अबाइड मतलब फॉलो करना, अबाइड मतलब फॉलो करना, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक ओनर था जिसके पास दो लैंड थी, उसमें से उसने एक एग्रीकल्चर लैंड थी और एक नॉन एग्रीकल्चर लैंड थी। उसने नॉन एग्रीकल्चर लैंड बेच दी, लेकिन इस कंडीशन के साथ कि आप इसे इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए यूज नहीं कर सकते हैं और प्रोटेक्ट करने के लिए, ताकि उसकी एग्रीकल्चर लैंड पे पॉल्यूशन ना आए। अब जितने भी लोग, जितने भी लोग इस लैंड को खरीदेंगे ना, सारे के सारे सक्सेसर, मतलब फ्यूचर में जितने भी लोग इस लैंड को खरीदेंगे उनको ये कंडीशन फॉलो करनी पड़ेगी कि वो इस लैंड को एग्रीकल्चर पर्पस के लिए यूज नहीं, ओ एग्रीकल्चर कह रहा हूं सॉरी, इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए यूज नहीं कर सकते हैं। और ये केस सिर्फ और सिर्फ लैंड के लिए है, लैंड के लिए है। इन केस ऑफ कोवेनेंट मतलब कंडीशन, कोवेनेंट मतलब condition, in case of condition running with the land, अगर कोई भी पर्सन लैंड खरीदता है और उसे यह पता चलता है कि कोई कंडीशन इस लैंड के ऊपर है, यानी बेचने वाला, बेचने वाला अगर उसे कंडीशन के बारे में इंटीमेट कर देता है तो उसको भी, उसको भी उस लैंड की सारी कंडीशन को फॉलो करना पड़ता है, सारी कंडीशंस को फॉलो करना पड़ता है। यानी जितने भी सक्सेसर्स आते हैं अगर उनको इस कंडीशन के बारे में बताया जाता है तो उन सारे लोगों को उस कंडीशंस को फॉलो करना पड़ेगा, उन सारे लोगों को उस कंडीशंस को फॉलो करना पड़ेगा। Last example, that is contract entered into through an agent. आ हा हा हा, आ गया वो टॉपिक जिसके लिए इतनी मेहनत करी थी। याद करो, लव सर को अपना घर सेल करना था, लव सर को अपना घर सेल करना था। उन्होंने भोंदू को एजेंट रखा था, उन्होंने भोंदू को एजेंट रखा था और भोंदू ने ये घर राजू को सेल कर दिया था for rupees ten crore, for rupees ten crore. अब यहाँ पर देखिएगा कॉन्ट्रैक्ट किसके बीच में हुआ है, कॉन्ट्रैक्ट किसके बीच में हुआ है बच्चों?
यहां पर पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट कौन है, किसके बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ? भोंदू के बीच में एंड राजू के बीच में। बट लॉ कहता है, लॉ कहता है कि भले ही लव सर पार्टी टू कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, बट क्योंकि वो प्रिंसिपल है, क्योंकि वो प्रिंसिपल है, क्योंकि वो प्रिंसिपल है और एजेंट ने प्रिंसिपल के बिहाफ पर केस किया, कॉन्ट्रैक्ट किया है, तो कल को अगर राजू 10 करोड़ रुपए देने से मना कर देता है, कल को अगर राजू 10 करोड़ देने से मना कर देता है ना, तो Love sir can file case on Raju, Raju, Raju. The principal यानी लव सर कैन इन्फोर्स मतलब फाइल केस द कॉन्ट्रैक्ट, यानी वो कॉन्ट्रैक्ट को पूरा, कॉन्ट्रैक्ट के प्रॉमिस को पूरा करवाने के लिए केस फाइल कर सकते हैं, जो कि एंटर किया है उनके एजेंट यानी भोंदू ने। जो एंटर किसने किया है बच्चों? भोंदू ने एंटर किया है। वेयर द एजेंट, लेकिन प्रोवाइडेड एजेंट ने ना कॉन्ट्रैक्ट लव सर के कहने पर किया होना चाहिए, यानी एजेंट ने जितनी अथॉरिटी उसे दी थी, जितनी अथॉरिटी उसे दी थी और प्रिंसिपल के नाम पर करना चाहिए, तब हम मानते हैं। मान लो हमने उसे, लव सर ने उसे घर बेचने के लिए रखा था, लव सर ने उसे किस लिए रखा था? घर बेचने के लिए, और वो लव सर की कार बेचकर आ गया, वो लव सर की कार बेचकर आ गया। अरे भैया ना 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 ना, ये थोड़ी हमने एजेंट को जिस काम के लिए रखा है एजेंट को वही काम करना है, एजेंट को वही काम करना है, ये बोला गया है। ये बोला गया है कि एजेंट को जो काम दिया गया था, जो अथॉरिटी दी गई थी, उस अथॉरिटी में उसको काम करना है, उस अथॉरिटी में उसको काम करना है। क्लियर है क्या सबको? यस और नो? जल्दी बोलो, यस और नो? यस सर, क्लियर है सर। <clears throat> नाउ आज का बच्चों लास्ट टॉपिक पूरा नहीं हो पाएगा। आज का बच्चों लास्ट टॉपिक पेज नंबर 1.38, पेज नंबर 1.38, पेज नंबर 1.38 सब लोग खोलेंगे। Last topic of today, but आज ये कंप्लीट नहीं हो पाएगा। Last topic of today, but आज ये कंप्लीट नहीं हो पाएगा। तो अगर डीपीपी में इसका क्वेश्चन आता है तो आप इग्नोर कर देना, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा आज करा दूंगा, बेसिक्स 5 मिनट में जितना होता है, कल डिटेल में कराऊंगा, कल डिटेल में कराऊंगा। तो लास्ट टॉपिक ये बोलता है नो कंसीडरेशन।
No consideration no. अगर कॉन्ट्रैक्ट में कंसीडरेशन नहीं है, अगर कॉन्ट्रैक्ट में कंसीडरेशन नहीं है तो वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं बन सकता, वो वॉइड एग्रीमेंट कहलाता है, वो वॉइड एग्रीमेंट कहलाता है। लॉ कहता है अगर किसी एग्रीमेंट में कंसीडरेशन नहीं है तो वो क्या कहलाता है? No consideration no contract, no consideration no contract, no consideration no, no consideration no contract. जैसे कि हमने एक एग्जांपल देखा था, एक चार्टेड अकाउंटेंट ने अपने फ्रेंड को प्रॉमिस किया था कि वो उसका आईटीआर फाइल कर देंगे, वो उसका आईटीआर फाइल कर देंगे। तो यहां पर लॉ कहता है बदले में फ्रेंड चार्टेड अकाउंटेंट को कुछ नहीं दे रहा, तो ये इन दोनों के बीच को नो कॉन्ट्रैक्ट, इन दोनों के बीच कोई भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ है, इन दोनों के बीच कोई भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ है। चलिए अब पांच मिनट बचे हैं, पांच मिनट बचे हैं, ठीक है। एक दो एग्जांपल लेते हैं, एक दो एग्जांपल लेते हैं। लॉ कहता है ये सोशल प्रॉमिस है, बट आपको पता है ये सोशल प्रॉमिस है, लेकिन इंस्टीट्यूट इसे प्रॉमिस नहीं कहता, इंस्टीट्यूट इसे क्या कहता है? इंस्टीट्यूट इसे एग्रीमेंट कहता है, इंस्टीट्यूट इसे एग्रीमेंट कहता है। बच्चा कह रहा है, भूपेंद्र कह रहा है सर बस करो मैं बोर हो गया हूं। भूपेंद्र कह रहा है बस करो, आदित्य कह रही है बस करो, अभय भी कह रहा है बस करो, प्रशांत भी कह रहा है बस करो, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं बस कर दो, अब क्या करें? चलो ठीक है। तो आज मैंने कितने पेज पढ़ाए हैं मैं बताता हूं, आइए। आज गुरप्रीत सर ने कितने पेज पढ़ाए हैं मैं बताता हूं, आइए। चलो ये तो सुन लो, ठीक है, आइए। पेज नंबर 1.37 हाफ पढ़ाया है, आज की दो घंटे की क्लास बता देता हूं, ठीक है। और पेज नंबर 1.38 हाफ पढ़ाया है, यानी आज क्लास में दो घंटे में, आज क्लास के दो घंटे में गुरप्रीत सर ने कितना पढ़ाया है, जल्दी सब बच्चे लिखेंगे। कितने पेज पढ़ाए हैं? जी हां, एक पेज पढ़ाया है गुरप्रीत सर ने। आ हा हा हा, एक पेज। और बच्चा एक पेज पढ़ने में थक जाता है।
चलिए सुन लीजिए, ठीक है, सुन लीजिए। ये वाला टॉपिक आज की डीपीपी में आएगा, ये वाला टॉपिक आज की डीपीपी में आएगा, बट आपको आज की डीपीपी में ये वाले टॉपिक के क्वेश्चन सॉल्व नहीं करने हैं, क्योंकि अब मैं ये कल कराऊंगा, आज मैं नहीं करा पाया, ठीक है। थैंक यू स्लाइड। अरे देखो कितनी स्लाइडें बाकी है अभी, ये देखो अभी तो बहुत स्लाइड्स बाकी थी, बहुत स्लाइड बाकी थी, बट कोई बात नहीं, बहुत स्लाइड्स बाकी थी। <clears throat> चलिए गंजू सबको बाय कर दीजिए बेटा, बाय कर दीजिए बेटा सबको, bye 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 bye, सबको बाय कर दो बेटा। चलिए टाटा बाय बाय।